डियर स्टूडेंट्स, मेरा विश्वास है कि आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे मूड में होंगे, अच्छे हेल्थ की स्थिति में होंगे। हम हमेशा समय समय पर, विशेषकर सैटरडे को, आपके समक्ष एक नया टॉपिक लेकर आते रहे हैं। आज का मेरा टॉपिक थोड़ा सा अनोखा है, क्योंकि आपने महसूस किया होगा कि कभी भी, क्योंकि यह लेक्चर मैंने बेसिकली अपने ऐप के लिए रखा था, फिर आगे मन में विचार आया कि मैं इसे यू-, यूट्यूब में भी डालता हूं अपने उन स्टूडेंट्स के लिए जो नियमित हमारे लेक्चर को सुनते रहे हैं। तो इसी को ध्यान में रखकर हमने इसको यूट्यूब लेक्चर के रूप में भी तब्दील किया है। देखिए अभ्यर्थियों, मैं पहले भी आपको बताया है कि मैंने history को कभी भी अकेला नहीं देखा है, बल्कि मैंने history से शुरू किया है और मेरी कोशिश यही है कि सोशल साइंस के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनके रिलेशंस को स्टूडेंट समझ ले, उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। पढ़ने के क्रम में जो प्रक्रिया से आपको गुजरना पड़ता है, जो लंबी यात्रा करनी पड़ती है, जो कठिन परिश्रम करना होता है, हार्ड वर्क, उस हार्ड वर्क को कम तो नहीं किया जा सकता है, लेकिन उसे मजेदार बनाया जा सकता है, उसे, उसके ड्यूरेशन को कम किया जा सकता है, ये अपने बस में है। अब आज मैं जो टॉपिक लाया, आप उस टॉपिक को गौर से देखें। Harappan civilization, an uncommon civilization developed by the common people. एक असाधारण सभ्यता जो साधारण लोगों के द्वारा विकसित किया गया। देखिए, आपने एक चीज महसूस किया होगा कि जब भी मैं आपके समक्ष कोई मुद्दा लेकर आया तो मैंने हमेशा एक सिंगल टॉपिक को अवॉइड किया। मैं क्लास में पार्ट पार्ट में, टुकड़ों टुकड़ों में बांटकर लेता हूं, क्योंकि वहां मुझे पूरी स्वतंत्रता होती है कि विभिन्न टुकड़ों को मिलाकर एक ऑर्गेनिक होल बना दूं। लेकिन यहां चूंकि मैं आपको सिंगल वन लेक्चर लेने आता हूं, तो यह संभव नहीं होता कि मैं कोई एक टुकड़ा लेके चला जाऊं, एक पार्ट। तो इसलिए मैं हमेशा अपने इस कॉमन लेक्चर को जो यूट्यूब में मैं डालता हूं अपार्ट फ्रॉम द क्लास, उसमें मेरी कोशिश होती है कि कोई ऐसे लार्जर टॉपिक हों जो कहीं ना कहीं पार्ट में होल को रिप्रेजेंट कर रहे हो। हाँ, आप ये पूछ सकते हैं कि मैंने पटेल के ऊपर या इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट्स के ऊपर लेक्चर लिया, तो मैं यहां भी आपको याद कराना चाहूं कि वहां मेरा टॉपिक एक बड़ा बृहद टॉपिक था। वो टॉपिक था राष्ट्र निर्माण, पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में राष्ट्र निर्माण। हालांकि मैं उस लेक्चर को अभी भी छोड़ा हुआ है, फिर मैं दोबारा उसको रिवाइव करूंगा। तो इसी सिलसिले में हमारे राष्ट्र निर्माण के समक्ष पहली चुनौती थी प्रिंसली स्टेट्स का इंटीग्रेशन, और उसी क्रम में हमने पटेल की चर्चा की थी। तो उसको अभी हम ऐसा टुकड़े वाले टॉपिक नहीं कर सकते। अब यहां harappan civilization में प्रायः देखता हूं कि किसी एक टॉपिक को लेकर बढ़ना मेरे कम से कम स्कीम में फिट नहीं बैठता, इसलिए बच्चों इस टॉपिक को भी मैंने डिफरेंट रूप में आपके सामने पेश करना है। ये मैं harappan civilization का केवल कारण और परिणाम की चर्चा नहीं करूंगा, एक सिंगल टॉपिक के माध्यम से मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि जिसे हम सिंगल टॉपिक कहते हैं, उस सिंगल टॉपिक की समझ विकसित करने के लिए कितने व्यापक फलक की जरूरत होती है। एंड यू नो कि I have to address to those students who are coming from both the streams, Hindi and English, both the mediums. But my problem is that कि considering and due to the constraints of time, I could not develop the two different PPTs here. तो मैंने यहां पर हिंदी मीडियम में पीपीटी आपके सामने रखा है, लेकिन जो मैं आपको एड्रेस करने जा रहा हूं, मुझे खुशी होगी कि even the student from English medium would be benefited equally from this lecture. अब मैं ये कोशिश करूंगा, हालांकि मैंने शब्द यहां जितने भी लिए हैं मैं एक ही मीडियम में मैंने लिया है, लेकिन in course of conversation I will profusely use the term of English as well, so that कि at least in terminology you should be clear. तो मेरी कोशिश ये होगी कि इन चीजों से आप जुड़ सकें और मेरे इस मकसद को समझ सकें। देखिए बच्चों, पहले मैं वन बाय वन आता हूं। आप लोग इस पीपीटी पर मैं थोड़ा सा कुछ सेकंड्स के लिए हट जाऊंगा and you will just observe the PPT. If you will, if you like, you can even note down certain things. आप उसको नोट डाउन कर सकते हो। वैसे मेरी कोशिश यह रहेगी कि हम आपको पीडीएफ फॉर्म में भी इसे भिजवा सकें, ताकि आप ये पीपीटी पर नजर डाल सके। वैसे ये पीपीटी को मैंने बड़ा ही संक्षिप्त बनाया है, सिर्फ यह जो हमारे लेक्चर के डायरेक्शन को तय कर सके। अब हम पहले इश्यू पर आते हैं। भारत के लगभग 5000 वर्षों के इतिहास में harappa sabhyata विद्वानों के आकर्षण का प्रमुख केंद्र क्यों रहा है? अब देखिए, कोई भी बच्चे जो history पढ़ते हो या ना पढ़ते हो, history उनका सब्जेक्ट हो या ना हो, लेकिन अगर उनसे पूछा जाए तो वह, वो इस बात से बिल्कुल ही फैमिलियर हैं। They are familiar with the so called Harappan civilization. आखिर ये harappan civilization इतना पॉपुलर क्यों हुआ? क्यों harappa sabhyata पर इतने अधिक रिसर्च हुए? It has always been a center of the attraction from the scholars all over the world. What can be reason behind that? तो यहां पर हमें, हमने यहां पर कुछ एक बिंदु रखे हैं। हम यहां दो चार सेकंड के लिए पीछे हटते हैं, आप इन बिंदुओं पर एक नजर डालिए। यह विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में एक रही थी। अब यही समझे कि सभ्यता की दहलीज पर वर्ल्ड के कुछ खास क्षेत्रों ने ही कदम रखा। अब यहां मैं Civilisation एंड कल्चर के संबंधों के विवाद में नहीं पड़ना चाहूंगा, सिर्फ मैं आपको यह बताना चाहूंगा व्हाट यू कॉल Civilisation, उसकी दहलीज पर कुछ ही समाज सबसे पहले पहुंचा है, जिसमें एक भारतीय समाज था। उत्तरी पूर्वी अफ्रीका में मिस्र के लोग उस मुकाम पर पहुंचे। उत्तरी पूर्वी अफ्रीका के बाद अगर आप आगे बढ़ते हो तो पश्चिम एशिया की तरफ आते हो तो इराक में मेसोपोटामिया का नाम आपने सुना है। तो people of Mesopotamia just moved on the path of civilization and then north west India में हड़प्पन लोग Civilisation के इस दहलीज पर पहुंचे। अब सोचिए, सोचिए कि वर्ल्ड में the Western people, European people who are making a claim of civilizing the whole of the world could not manifest civilization before Greek civilization. और ग्रीक Civilisation बहुत लेट है, यूनान की सभ्यता जिसे आप कहते हो, it has come very late. ये आप यही समझिए कि इसका क्लासिकल फेज 550 ईसा पूर्व में माना जाता है और 338 में बाद में सिकंदर के पिता मैकडोनिया के रूलर फिलिप ने इसे कंकर कर लिया, तो उसके बाद इसका डिक्लाइन ही हो गया। लेकिन इसका अगर आप देखोगे तो बड़े लंबे, बहुत पीछे, बहुत बाद में इंडियन Civilisation तो बहुत पुराना है, इनके बाद फिर चीन की सभ्यता है, चाइनीज Civilisation है, it has come very late. तो एक तो इसका वर्ल्ड की पहली सभ्यताओं में एक होना, मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यता के साथ harappa sabhyata. सेकेंड वन, यह भारत में प्रथम नगरीकरण का उदाहरण थी। It is during Harappan civilization we have manifested the first urbanization in India. यह पहला नगरीकरण का मैनिफेस्टेशन था।
इससे पहले भारत में नगर आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो, और नगर को इमेजिन करना मुनासिब भी नहीं है, क्योंकि आप जानते हो कि अभी तो हमने बस फूड प्रोड्यूस प्रोडक्शन के स्टेज में हम आए थे। We have just, just moved from the food gathering to food producing stage. हम जस्ट खाद्य संग्राहक एंड हंटिंग स्टेज से फूड प्रोडक्शन के स्टेज में पहुंच रहे थे, तो हम कैसे उम्मीद कर सकते थे। नेक्स्ट वन आप देखते हैं, नेक्स्ट वन आप देखते हैं कि जब हम इस Civilization की बात करते हैं तो हमारा आशय एक तीसरे फीचर की तरफ होता है, वह है औपनिवेशिक भारत में कुछ ऐसी महत्वपूर्ण उपलब्धियां सामने आई जिन्होंने संपूर्ण विश्व का ध्यान भारत की ओर खींचा था। उनमें से एक है harappa sabhyata. देखिए, हम जब उपनिवेश थे तो उस समय British have already colonised us, British ने हमारा औपनिवेशीकरण किया हुआ था, तो हमारा तो स्वतंत्र स्टेटस था नहीं। हम अपने अतीत को भी लगभग भूल चुके थे। हमारे अतीत के विषय में पहला रिसर्च किसके द्वारा किया गया, तो सो कॉल्ड प्राच्यवादी ओरिएंटलिस्ट, जो ब्रिटिश स्कॉलर्स थे, और बाद में ब्रिटिश स्कॉलर्स के बाद कुछ वेस्टर्न स्कॉलर्स, क्योंकि भारत में यूरोप में प्राच्यवाद के अध्ययन के तीन महत्वपूर्ण केंद्र बने थे, एक लंदन, दूसरा बर्लिन और तीसरा मास्को यानी रूस। तो इन तीनों जगहों पर जो प्राच्यवादी थे उन्होंने फिर भारतीय संस्कृति में आगे चलकर रुचि दिखाई थी। तो मैं आपको बताऊं कि उस समय जब हम एक कॉलोनी थे उस समय भी कुछ ऐसे अचीवमेंट हुए जिसने दुनिया का ध्यान हमारी ओर आकर्षित किया। जैसे मैं उदाहरण बताता हूं कि एक घटना बनती है जब गांधी ने साउथ अफ्रीका में एक कॉलोनियल पावर के अगेंस्ट में बड़ा ही अनकॉमन, जिसे कहते हो मास सत्याग्रह मूवमेंट को लीड किया, जो दुनिया में एक अनोखा प्रयोग था। तो पूरी दुनिया का ध्यान गांधी के इस मूवमेंट की तरफ गया। और गांधी कहां के थे, तो इंडिया के, तो इंडिया पर बरबस उनका ध्यान गया। दूसरा आप देखते हो कि जब शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने भारतीय वेदांतिक दर्शन की धाक जमा दी, फिर दुनिया का ध्यान भारतीय संस्कृति की तरफ और भारत की महान सांस्कृतिक धरोहर की तरफ गया। उसके आगे अगर आप देखेंगे तो 1905-4-5 में कौटिल्य के अर्थशास्त्र की खोज हुई। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से पहले यही माना जाता था कि दुनिया का पहला यथार्थवादी राजनीतिक चिंतक मैकियावेली है और उसकी रचना प्रिंस है। बट व्हेन अर्थशास्त्र वाज डिस्कवर्ड, by some scholar R. Shama Shastri, then the whole world came to know even you know कि 2000 years back then Machiavelli, there was a very, you can say, realistic thinker और या realistic political thinker, he was Kautilya himself. हमें याद है कि सुनील खिलनानी की एक पुस्तक आई थी, उन्होंने 1905 के वर्ष को एशिया के अपसर्ज का वर्ष घोषित किया, क्योंकि 1905 के वर्ष में दो ऐसी घटनाएं हुई जिससे पूरे पश्चिमी विश्व चकित रह गया। 1905 के वर्ष में एक छोटा सा पिग्मी राष्ट्र जापान ने एक जाइंट वेस्टर्न पावर, क्योंकि रशिया अपने आप को वेस्टर्न ही ट्रीट करता था, उसे बुरी तरह पराजित कर दिया। और उसी प्रकार 1904-5 में, यानी 1905 में कौटिल्य के अर्थशास्त्र की खोज हुई, जिसने कहीं ना कहीं दिखाया कि यथार्थवादी राजनीतिक चिंतक एशिया में हुआ। तो इस प्रकार से वह भी दुनिया का ध्यान आकर्षित किया। और उसी प्रकार जब 1924 के इलस्ट्रेटेड लंदन वीकली में जब भारत के आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के हेड गॉर्डन चाइल्ड ने एक नई सभ्यता और विश्व की प्राचीनतम सभ्यता, एक नगरीय सभ्यता की खोज की घोषणा की, तो पूरी दुनिया चकित रह गई। ब्रिटिश भी डिफेंसिव रह गए, क्योंकि अब बड़ी अजीब स्थिति थी। उस कॉलोनी में दुनिया की प्राचीनतम सभ्यता, सभ्यताओं में एक निकल गई थी, जबकि स्वयं पश्चिमी विश्व ही बहुत बाद में चलकर सभ्य हुआ था। तो दिस वन, नेक्स्ट वन, भौगोलिक प्रसार की दृष्टि से यह मेसोपोटामिया एवं मिस्र की सभ्यता को मिलाकर भी आगे थी। अगर आप इसका आकार देखेंगे harappan civilization का, तो लगभग माना जाता है 10 से 13 लाख स्क्वायर माइल्स, स्क्वायर किलोमीटर्स इसका आकार था, ज्योग्राफिकल आकार था। अगर आज के संदर्भ में देखो तो 1/3 ऑफ प्रेजेंट इंडिया था। मतलब आज अगर आप समझ सकते हो कि हम मान के चले 30 लाख, आ, स्क्वायर किलोमीटर्स के लगभग, तो उस समय 1/3 एरियाज का रिप्रेजेंट करता था। तो आप समझ सकते हो कि इतनी बड़ी सभ्यता इतने बड़े क्षेत्र में, तो जाहिर है कि विद्वानों का ध्यान आकर्षित किया और बरबस विद्वान हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन की तरफ उन्मुख हो गए। बच्चों, ये जो लेक्चर मैंने हड़प्पा सभ्यता के लिए आप लोगों को, तो मैं इसे बस एक लेक्चर में समेटना चाहता। वैसे मेरा कॉमन क्लास में यह लेक्चर कम से कम 4 लेक्चर में हम इसको लेते हैं, क्वेश्चन आंसर करते हैं, बहुत एग्जॉस्ट, एग्जॉस्टिवली, बड़ा विस्तार से एग्जॉस्टिवली हम एक एक एस्पेक्ट को देखकर क्वेश्चन आंसर के साथ ले चलते हैं। लेकिन हमारे पास यहाँ इतना अवकाश नहीं है, आप जानते हो, इसलिए मैं आपको पूरा आउटलाइन दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के मुद्दे को भी उठा रहा हूँ और उम्मीद कर रहा हूँ कि आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। लेकिन ध्यान रखिए, यह लेक्चर थोड़ा लंबा होगा और आपको इसे देखना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आप इसको यूपीएससी में, में भी उपयोग कर सकते हो, स्टेट सर्विसेज में भी। कहीं भी कोई क्वेश्चन होंगे तो मेरा विश्वास है कि यहाँ से आपको जरूर इंस्पिरेशन मिलेगा और आप इससे उत्तर ढूंढने की कोशिश कर सकते हो मेरे इस लेक्चर से। तो बच्चों ये रहा आपका ये रेड सी, लाल सागर देख रहे हो, यही मिस्र का रीजन है, ये मिस्र की सभ्यता है। और आप अगर इधर बढ़ते हो, ये मिस्र की सभ्यता है और ये मेसोपोटामिया की Tigris Euphrates Mesopotamia. Actually map वैसे आपको यहाँ पर ज्यादा विजिबल नहीं होगा, आई एम सॉरी, लेकिन आपको पीडीएफ पर भी या आप तो गूगल पर भी जाकर देख सकते हो, तो आपको लोकेशन पता चल जाएगा। अफ्रीका, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आप रेड सी पर आओ, रेड सी के बगल में इजिप्ट है, इसको नॉर्दर्न ईस्टर्न अफ्रीका। वैसे भी मैं आपको बताऊं कि इंडिया का जो, आ, कमर्शियल पेरिफेरी रही है उसमें इजिप्ट हमेशा रहा है। Egypt even after being an African countries it has always been almost always been a trade partner to Indian subcontinent. तो उसमें इजिप्ट का इधर जो रहा है, आगे भी इजिप्ट की एग्जिस्टेंस के कोई रूप में रही है। और इधर आप देखते हो पश्चिम एशिया में आपको दिखेगा जो ये टिग्रिस यूफ्रेट्स का जो रीजन है, तो ये मेसोपोटामिया आपको, ये नाइल रिवर है, नाइल रिवर के पास जिसको नील नदी बोलते हैं, इजिप्ट है, and that is the region of Mesopotamia, उसको बोलते हैं टिग्रिस, जिसको यूफ्रेट्स दजला फुरात की घाटियों से बोलते हैं। उसमें मेसोपोटामिया की सभ्यता पनपी थी और ये आपका indus valley civilization है। तो indus valley civilization जो इंडिया का रीजन, नॉर्थ वेस्ट का रीजन है, आगे भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोनों अगर आप इजिप्ट और मेसोपोटामिया दोनों के भौगोलिक आकार को मिला दोगे तो भी harappa sabhyata आकार में बड़ी होगी, इतना, इतनी बड़ी आकार थी। अब मैं फिर एक दूसरा मुद्दा उठाता हूं। अब देखो यही है आपका geographical expansion, but I am sorry कि आपको ये नहीं दिखेगा। आप इसे, मैं आपको मैं कोई, अम, कोशिश करता हूं आप तक इसको, अ, हस्तांतरित, अ, किस तरह से हस्तांतरित करने का, ट्रांसफर करने का। And this is the Harappan civilization. Once again, this is the map, but it is not visible. I can very well realize this. अब खाद्य उत्पादन की अवस्था में पहुंचने के तीन सहस्त्राब्दी के अंतर्गत ही भारत का विशेष क्षेत्र नगरीकरण की अवस्था में, जैसे वो मेरा पुराना जो डिस्कशन था उसी का पार्ट है। वंस अगेन मैं आपको पीछे ले चलता हूं, देखिए आप इस मैप से पीछे जाइए तो मैंने, मेरा मुद्दा क्या है, एक बार फिर मुद्दे पर आते हैं। भारत के लगभग पांच हजार वर्षों के इतिहास में harappa sabhyata विद्वानों के आकर्षण का प्रमुख केंद्र क्यों रहा है?
Why is Harappan civilization the issue and the important, uh, matter of attraction of scholars all over the world since the last 5000 years? So this is the basic issue. Here I have given 1, 2, 3, 4 and 5 factors behind that. तो फर्स्ट फैक्टर है विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में एक रही थी जो मैं डिस्कस कर चुका हूं, दूसरा, तीसरा, चौथा और इसी से जुड़ा हुआ पांचवा मुद्दा भी आप देख लें। ये पांचवा मुद्दा यह है खाद्य, खाद्य का होना चाहिए द्य, सॉरी इसको मैं थोड़ा ठीक करता हूं, खाद्य फूड्स, फूड्स तो खाद्य उत्पादन की अवस्था, the stage of food production में पहुंचने के तीन सहस्त्राब्दी के अंतर्गत ही भारत का विशेष क्षेत्र नगरीकरण की अवस्था में। अब देखिए, इसलिए भी विद्वानों का ध्यान harappan civilization पर स्थापित हुआ, क्योंकि देखो बच्चों, मैं जब कोई भी स्टूडेंट तैयारी करता है, अगर वो अकेला हड़प्पा सभ्यता को पढ़ने की कोशिश करता है या समझने की कोशिश करता है तो वो पढ़ रहा होता है, बेचैनी मेरे मन में हो रही होती है, क्योंकि harappan civilization का जो डेवलपमेंट है, जो इश्यूज है, जो कॉम्प्लिकेशंस है, वे कॉम्प्लिकेशंस कभी भी अकेला harappan civilization के आधार पर हल नहीं किया जा सकता। अब आप ही समझिए, इसे हम कहते हैं नगरीकरण। तो भाई हम हड़प्पा सभ्यता के नगरीकरण पर इतना आश्चर्य प्रकट करते हैं, वही छठी सदी ईसा पूर्व में नॉर्थ इंडिया में और मिडल गंगेटिक बेसिन में the second urbanization manifested itself, but we are not surprised at this phenomena. What is the reason behind that? वहां भी तो हमें सरप्राइज होना चाहिए, परंतु हम उस फेनोमेना से सरप्राइज नहीं है, उसका रीजन क्या हो सकता है, यह भी तो समझने की बात है। तो देखो बच्चों, द रीजन बीइंग कि वे बहुत आगे, जब मानव फूड प्रोडक्शन स्टेज में पहुंचा उसके बहुत आगे, फिर आगे आप देखते हो कि फिर तो सल्तनत पीरियड, अ, टेंथ सेंचुरी ऑनवर्ड्स, जिसको थर्ड अर्बनाइजेशन की परिकल्पना की गई, वो इंडिया में हुआ। जो सल-, जो दिल्ली सल्तनत के टाइम में और भी ज्यादा उसका प्रोग्रेस हुआ, और मुगल पीरियड में आकर that has reached up to its climax. तो इतने सारे अर्बन सेंटर्स हुए, फिर हम और इतने सारे अर्बन फेजेज हुए, तो फिर हम harappan civilization को लेकर इतने बेचैन क्यों हैं? जिसकी वजह यह है बच्चों कि आप मानव के विकास को देखो। अगर आप जियोलॉजिकल एरा से धीरे-धीरे हिस्टोरिकल एरा पर आते हो तो जियोलॉजिकल एरा में तो आपको बहुत सारे अलग-अलग मिलेंगे, क्वाटरनरी, टर्शियरी, फिर उसके एपॉक्स मिलेंगे, उसमें आप देखोगे, आ, प्लियोसिन है, प्लिस्टोसिन है, फिर होलोसिन है। लेकिन जिसे आप हिस्टोरिकल एरा कहोगे that start from palaeolithic period, उसको कहते हैं पूरा पाषाण काल, उसे पूर्व ऐतिहासिक काल का ही वो चरण है।
और फिर उसके बाद आता है मध्य पाषाण काल, मिडल गंगेटिक बेसिन। तो कोई बच्चा जो harappa sabhyata समझना चाहता है उसे थोड़ी सी झलक पीछे पूरा पाषाण काल से फिर मध्य पाषाण काल पर आना चाहिए। लेकिन कम से कम अगर वहां तक वो बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली नहीं जानता है तो उसको नियोलिथिक पीरियड, जिसको कहते हो नौ पाषाण काल, वो तो अच्छे ढंग से समझना ही चाहिए, क्योंकि नौ पाषाण काल मानव के इतिहास में एक इतनी महत्वपूर्ण घटना है जब मानव शिकारी और खाद्य संग्राहक से खाद्य उत्पादक की अवस्था में पहुंचता है। This is the phase human beings move from the stage of hunting and food gathering to food producing. तो इसीलिए गॉर्डन चाइल्ड ने नौपाषाण काल को नौपाषाण क्रांति की भी संज्ञा दी। उसने कहा है यह साधारण घटना नहीं है, it is just like a revolution, यह एक रेवोल्यूशन है, उसको क्रांति जैसी संज्ञा दी गई है अपने आप में। ये बहुत बड़ी चीज है, आप देखते हो। तो वहां से सोचो कि लगभग 6000 ईसा पूर्व में भारतीय उपमहाद्वीप में, जिसका पहला स्थल निकला नौपाषाण कालिक स्थल मेहरगढ़, लेकिन मैं यहाँ आई एम सीकिंग पार्डन क्योंकि अब नए रिसर्च में इसको चैलेंज किया गया है, क्योंकि अभी आप देखोगे यूपी में संत कबीर नगर जो कि नेपाल से दक्षिण में आपको मिलेगा, तो वहां पर आपको एक जगह मिलता है लाहुरा देव, जो यूपी पीसीएस में उसको लाहुर देव भी बोलते हैं। तो वहां से माना जाता है कि मेहरगढ़ से भी पुराना नियोलिथिक, अ, एक साइट है, तो वो तो अपना चलता रहेगा, वो फिर आगे हम लोग देखेंगे। तो यहां पर हम ये आपको बताना चाहते हैं कि ये this is the very important thing. अब देखो, मैं यहां पर, मैंने पहले ही आपको कहा है I am seeking pardon from you, इस लेक्चर को मुझे लंबा रखना है क्योंकि मुझे इस एक क्लास में आपको पूरे harappan civilization के कॉम्प्लिकेशंस को समझाना है। तो जाहिर है कि आपको अगर एक गो में लेक्चर आप नहीं देख पाए, आप घबराए नहीं, आप उसको पार्ट पार्ट कर लेना, दो पार्ट में देखना, तीन पार्ट में देखना, लेकिन इस पूरे को एक समग्र दृष्टि से समझने का प्रयास जरूर करना। आप इसको सिंपली एक डेटा मत लेना, ये मैं आपको आंकड़ा नहीं दे रहा, मैं बता रहा कि harappan civilization की समझ विकसित करने के लिए हमें किन-किन चीजों से अपने आप को जोड़ कर देखना चाहिए, तभी इस चीज के साथ हम जस्टिस कर पाएंगे। तो अब 6000 ईसा पूर्व में यहां पर खाद्य उत्पादन शुरू हुआ और 3000 वर्ष के अंदर ही भारत की का एक खास क्षेत्र नगरीकरण की अवस्था में पहुंच गया, at the phase of urbanisation, और दुनिया की प्राचीनतम सभ्यताओं में एक हो गया। यह आश्चर्य की बात है कि 3000 वर्षों में कुछ खास क्षेत्रों ने यह मिरेकल क्यों किया, कैसे किया, प्रेरणा कहां से मिली, यह हमारे विचार का विषय है। अब इसी के साथ हम दूसरा इशू उठाते हैं, harappa sabhyata का उद्भव एवं पतन का मुद्दा इतना अधिक विवादास्पद क्यों? Why are the issues of the origin and the decline of Harappan civilization So complicated now. Why has the issues of, why have the issues of this first urban civilization in India fallen into such a big controversy? What is the reason behind that? Means ki why did Harappan issues just become a mind-boggling question for scholars? तो यहाँ पर बच्चों हमने यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट, अ, फैक्टर्स बताए हैं। द फर्स्ट वन, हड़प्पाई लिपि पढ़ी नहीं जा सकी। Harappan script has not so far been deciphered. मतलब बदकिस्मती देखिए, कॉन्टेम्पररी सिविलाइजेशन में मिस्र की लिपि भी पढ़ी गई, मेसोपोटामिया की लिपि भी पढ़ी गई। हड़प्पाई लोगों ने भारत की प्राचीनतम लिपि छोड़ी हुई है, वो लिपि आज तक नहीं पढ़ी गई। अब देखो ये बहुत फॉर्चुनेट कंडीशन था। अगर आप मिस्र के इतिहास पर नजर डालोगे तो पता चलेगा कि एक समय ऐसा आया कि मिस्र फ्रांसीसियों की कॉलोनी बन गई, उसका उपनिवेश बन गया। तो एक फ्रांसीसी कुछ सैनिक अधिकारी ही थे जो नाइल नदी, what you call as the, uh, नील नदी, जिसे आप नील नदी भी कहते हैं, तो जब वो नील नदी के घाटी में कुछ ढूंढ रहे थे तो उनको एक रोसेटा स्टोन मिला। एक स्टोन है, एक रोसेटा नामक जगह है जहां पर उनको स्टोन मिला और उस स्टोन पर उन्होंने एक इंस्क्रिप्शन देखा। फॉर्चुनेटली वे इंस्क्रिप्शन तीन लिपियों में लिखी गई थी। तो एक लिपि तो आप समझ सकते हो कि पिक्टोग्राफिक टाइप की थी, जो मिस्र की रिप्रेजेंटेटिव लिपि थी। उसके अलावा दो अन्य लिपियों में, एक ग्रीक लिपि में भी लिपि, लिख, लिखी गई थी और एक अन्य लिपि में भी, कुल तीन लिपियों में वो लिखित मिल गया। तो अब ये घटना मैं 1799 की ही बता रहा हूं। तो विद्वानों को एक महत्वपूर्ण एक बेस मिल गया, उन्होंने तीनों लिपियों की आपस में तुलना करके और फिर उन्होंने मिस्र की लिपि पढ़ ली, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। The same happened in case of Mesopotamia as well. उसकी लिपि क्यूनिफॉर्म थी, तो क्यूनिफॉर्म दैट इज कॉल्ड कीलनुमा लिपि, मैंने कीलनुमा क्यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट। तो उसको पढ़ना भी वैसे ही चैलेंजिंग था, लेकिन वहां पर भी एक ऐसा इंस्क्रिप्शन मिला जिसमें तीन लैंग्वेजेस का प्रयोग हुआ था और उन तीन लैंग्वेजेस को आपस में मिलाकर विद्वान रिसर्च करते हुए मेसोपोटामियाई लिपि भी पढ़ ली। But in Harappan civilization we find two major constraints. The first constraint is कि what you know as the inscription that is very smaller in size. Even the largest inscription could not exceed the total letters of 17. जो सबसे बड़ा अभिलेख है वह 17 अक्षरों से अधिक नहीं लिखा गया है। तो यह तथ्य दर्शाता है कि वहां पर एक बहुत बड़ा कॉन्स्ट्रेंट है कि लिपि का साइज बड़ा नहीं है, इसीलिए यह भी एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरी बात है कि बाइलिंगुअल कुछ मिला नहीं है।
अब देखो, हड़प्पाई लोग तो एक भाषा का प्रयोग करते नहीं होंगे, इतने बड़े क्षेत्र में इसका फैलाव है और वहाँ भी हमें एक तरह का कल्चरल डाइवर्सिफिकेशन देखने को मिलता है। तो इतनी कल्चरल डाइवर्सिफिकेशन को रहते हुए क्या हम परिकल्पना कर सकते हैं कि हड़प्पाई लोगों की एक भाषा रही होगी? नहीं। लेकिन एक चीज आप देखते हो कि Harappan people although they could not overcome diversities, but they have always been conscious and you know, uh, prompt and active about creating some sort of uniformity. लेकिन साथ ही साथ उन्होंने हमेशा यूनिफॉर्मिटी को एस्टेब्लिश करने की कोशिश की। तो एक जो आप लिपि देखते हो हड़प्पाई लिपि, that should have been an official script, वो हड़प्पाई लोगों का आधिकारिक लिपि रही होगी, लेकिन वह चूँकि अकेली मिली, छोटी सी मिली, उसे पढ़ा नहीं जा सकता, अ, सॉरी जा सका। कितने विद्वानों ने प्रयास किया उस पर, विलियम हंटर नामक विद्वान ने काम किया, फिर आस्को परपोला ने काम किया, फिर आप देखोगे आई महादेवन ने काम किया। A number of scholars worked, but वो लिपि नहीं पढ़ी गई। अगर वो लिपि पढ़ी गई होती तो आज ये पूरे सभ्यता के अध्ययन की दिशा अलग होती। आगे मैं आपको उस लिपि के बारे में भी थोड़ा दिखाऊँगा, थोड़ा विजुअल इमेज, हालाँकि मैं दूसरे पर्पस में दिखाऊँगा, लेकिन वहाँ लिपि का इमेज भी आपको दिख जाएगा। और दूसरा कारण हुआ कि ब्रिटिश इतने विकसित नगरीय सभ्यता की स्थापना का श्रेय उपनिवेश के लोगों को नहीं देना चाहते। The second one factor is the British arrogance. British were not ready to give credit for the creation of such efficient civilization, such a great civilization to colonial people like India. अब इंडिया को नहीं देने की वजह यह थी कि they were always making a claim of civilizing the barbarous and uncivilized Indians. But now this Harappan civilization and discovery of Harappan civilization was going to prove कि no, Indians were civilized much earlier than the British themselves. अब किस मुँह से वो भारत पर शासन करने का अपने बड़े-बड़े दावे करते, क्योंकि इंडियंस ने कहीं ना कहीं सिद्ध कर दिया कि भाई हम तो उस समय सिविलाइज हो चुके थे जिस समय आप खुद बहुत बर्बर थे। तो इसलिए ब्रिटिश इस बात को सहन करने के लिए तैयार नहीं थे कि इसका क्रेडिट इंडियन को दिया जाए। दूसरा फैक्टर आ जाइए इशू पर। इशू क्या है कि विवादों में क्यों उलझा, तो एक तो लिपि नहीं पढ़ी गई, दूसरा ब्रिटिश इंपीरियलिस्टिक एरोगेंस, ब्रिटिश साम्राज्यवादी अहंकार। अब harappa sabhyata के देखो, मैं, मैंने पहले ही कहा आपको, मैं चार पांच सेकंड के लिए पीछे हो जाऊँगा, आप तब तक उसको देख लेना। harappa sabhyata के उद्भव से संबंधित विवाद गॉर्डन एवं मॉर्टिमर व्हीलर जैसे विद्वानों के द्वारा मेसोपोटामियाई उत्पत्ति की अवधारणा, परंतु यह अवधारणा तार्किक नहीं। एक्चुअली Both origin and decline of Harappan civilization have remained to be a very controversial issue in the historiography of ancient India. ये एक बहुत ही विवादास्पद मुद्दा रहा है। उसी में क्यों विवादास्पद मुद्दा रहा है, तो पहले विद्वानों ने यह स्थापित करने का प्रयास किया, ये विद्वान कोई और नहीं थे, ब्रिटिश विद्वान थे। उन्होंने सिद्ध करने का प्रयास किया कि harappa sabhyata के संस्थापक मेसोपोटामियाई लोग थे, मेसोपोटामिया के लोगों ने इस सभ्यता को स्थापित किया। अब इसमें कुछ विद्वानों का नाम लिए जाते हैं, जैसे एक नाम आपने गॉर्डन देखा और मैं बाकी नाम को मैंने काट दिया क्योंकि मैं आपको facts का वजन नहीं देना चाहता था। इसमें क्रेमर महोदय भी है, गॉर्डन भी है, मॉर्टिमर व्हीलर तो एक बहुत बड़े विद्वान हैं, उन्होंने भी इस बात को हाईलाइट किया है। तो इन सबों का कहना था, इसमें कुछ का कहना था कि मेसोपोटामिया से लोग आए, अपने साथ कुछ चुने हुए उपकरणों को भी लेकर आए, and with the support of the objects they could develop a well built civilization. तो मैं इस विषय में आपको यह कहना चाहता हूं कि यह कहने का बेसिस क्या था। अच्छा, इनका तो एक कहना था। दूसरा मॉर्टिमर व्हीलर का कहना था कि लोगों का माइग्रेशन तो नहीं हुआ बल्कि विचारों का माइग्रेशन हुआ, क्योंकि elements of civilization was just lingering in the sky of Mesopotamia itself. उनका यह कहना था कि मेसोपोटामिया के आकाश में ही, वातावरण में ही सभ्यता जैसी चीजें तैर रही थी, वहीं से सभ्यता और नगरीकरण का विचार भारत आ गया। अब देखो ऐसा उन्होंने क्यों किया होगा, तो इसमें एक आर्कियोलॉजिस्ट हैं डी के चक्रवर्ती, वो थोड़ा सा अल्ट्रा नेशनलिस्ट भी हैं, तो बड़ा आहत हुए उनकी इस बात से। उन्होंने तर्क दिया कि एक्चुअली मॉर्टिमर व्हीलर यह बात 1944, 1944 में लिख रहे थे और 1944 तक लगभग यह बात तय हो चुकी थी कि भारत आजाद होने जा रहा है। तो आजादी की पूर्व संध्या में इस तरह की बात करना, लेकिन फिर भी ब्रिटिश एरोगेंस यह था, उन्हें लगता था कि हम कैसे स्वीकार करें कि दुनिया की सबसे विकसित सभ्यता के संस्थापक ये भारतीय हैं। वो इस बात को पचा नहीं पा रहे थे। तो ये फैक्टर था। अब इन लोगों ने जो वेस्टर्न स्कॉलर्स, उन्होंने एक थियरी दी हुई है। जैसे देखो कहीं पर जो विकास होता है तो उसमें बेसिकली एंथ्रोपोलॉजिस्ट की थियरी है, तो दो तरह की थियरी, दो तरह के सिद्धांत हैं। एक को कहते हैं एवोल्यूशनिस्ट थियरी, माने विकासवादी सिद्धांत। दूसरे को कहते हैं डिफ्यूजनिस्ट थियरी, उसको हिंदी में बोलते हैं विसरणवादी सिद्धांत। तो विकासवादी सिद्धांत यह कहता है कि विकास का तत्व कुछ खास क्षेत्रों में ही होता है, और वहां से जो विकास का तत्व है, सॉरी हाँ sorry once again I am repeating, उनका यह कहना है कि प्रत्येक समाज बर्बर से सभ्यता की अवस्था में क्रमिक विकास के परिणाम स्वरूप पहुंचता है। विकासवादी सिद्धांत, once again I have repeated, कि विकासवादी सिद्धांत यह स्थापित करने का प्रयास करता है कि प्रत्येक समाज, प्रत्येक समुदाय बर्बरता की अवस्था से क्रमिक रूप में विकसित होकर सभ्यता की अवस्था में पहुंचता है। दूसरा सिद्धांत जिसे आप कहते हो विसरण, विसरणवादी सिद्धांत, डिफ्यूजनिस्ट थियरी, यह मानकर चलती है कि नहीं, विकास के तत्व कुछ खास क्षेत्रों में विकसित होते हैं और वहां से वे तत्व विसरित होकर, डिफ्यूज्ड होकर दूसरे क्षेत्रों में जाते हैं। तो यह विसरणवादी सिद्धांत ने बेसिकली यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि इसी तरह के जो विकास के तत्व हैं वो पश्चिम एशिया में अवस्थित थे और पश्चिम एशिया से वो तत्व विस्तृत होकर अन्यत्र गए। harappa sabhyata से पहले भी उन्होंने और भी तर्क दिया हुआ था। उन्होंने कहा हुआ था कि सबसे पहले तथाकथित आज जिसे आप गोल्डन क्रेसेंट के नाम से जानते हो, जिसमें आपका फिलिस्तीनी क्षेत्र है, सीरिया का क्षेत्र है और फिलिस्तीनी, सीरिया, इजराइल का क्षेत्र है, तो उन क्षेत्रों में सबसे पहले एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ और वहीं से एग्रीकल्चर विस्तृत होकर फिर मेहरगढ़ की तरफ आया या बाकी क्षेत्रों की तरफ आया। तो ये सिद्धांत उन्होंने पहले देने की कोशिश की। उसी प्रकार से आगे harappa sabhyata के बाद आयरन के उपयोग का सिद्धांत भी, लोहे के उपयोग का सिद्धांत भी इसी क्रम में दिया गया, क्योंकि कहा गया कि एक्चुअली पहले लोहे का प्रयोग पश्चिम एशिया में ही हुआ था, क्योंकि लोहे का स्मेल्टिंग, आयरन स्मेल्टिंग या लोहे को गलाने की विधि वही जानते थे। एक हित्ती साम्राज्य था जो जानता था, लेकिन दुनिया से उसे छिपाकर रखा हुआ था। तो जब बारहवीं, बारहवीं सदी, बारहवीं सदी ईसा पूर्व में इस हित्ती साम्राज्य का, जिसको हिटाइट एम्पायर भी बोलते थे, सो उसका जब डिसइंटीग्रेशन हुआ तो then the artisans of Hittite empire dispersed to different regions and they just carried the knowledge of iron smelting to the distant parts of the world. और इसी क्रम में उनका एक ग्रुप इंडिया में भी आया, तो एक हजार ईसा पूर्व में लगभग भारत में आयरन का उपयोग शुरू हुआ। तो ये मत भी अब खंडित हो चुका है। ये विसरणवादी सिद्धांत भी कहीं ना कहीं साम्राज्यवादी अहंकार को दर्शाता है जो पश्चिम से आया। तो आपके मन में एक प्रश्न होगा कि भाई ये साम्राज्यवादी अहंकार कैसे, क्योंकि साम्राज्यवादी अहंकार तो समझना नहीं चाहिए इसमें, क्योंकि पश्चिम एशिया की बात वो करता है। लेकिन चलिए पश्चिम एशिया ही सही, लेकिन डायरेक्शन तो पश्चिम की तरफ ही दिखा रहा है।
तो कुछ विद्वानों का मानना है कि यहां पर भी एक साम्राज्यवादी अहंकार है। अब देखिए, ये तो इनका तर्क है, तो मैं आपको ये बताना चाहता कि लेकिन समकालीन सभ्यताओं से जो अब तर्क आप यह दे लो मेसोपोटामिया की नकल से ऐसा हुआ, यह सिद्धांत आज सर्वांश में खंडित है, सर्वांश में, totally rejected you can say. अब यहां पर मैं एक तथ्य आपको बताना चाहूंगा। harappa sabhyata एक नगरीय सभ्यता है, आप जानते हो, और नगरीय सभ्यता को विकसित करने में एक बहुत बड़ा कारक होता है ट्रेड एंड कॉमर्स, व्यापार। तो मैं आपको बताऊं कि रोल ऑफ मेसोपोटामिया के बारे में दो विचार थे प्राय। एक विचार मानता था जो मैंने आपको बताया कि मेसोपोटामिया से लोग आए, माइग्रेशन हुआ और उन्होंने यहां पर एक सभ्यता बनाई। तो ये सिद्धांत तो पहले भी खंडित हो चुका था जो मैंने बताया उस बात पर, और अब तो डीएनए फुटप्रिंटिंग के आने के बाद तो अब ये सिद्धांत के लिए कोई जगह ही नहीं रह गई, क्योंकि अब जो नए रिसर्च हुए हैं उसमें क्लियर हो गया है कि सबसे पहले जो फर्स्ट इंडियंस भारत में लगभग सत्तर हजार, सत्तर हजार ईसा पूर्व, सेवेंटी थाउजेंड, अ, बीसीई या सिक्सटी फाइव थाउजेंड बीसी में अफ्रीका से उस तरफ से आया, जिसको आप कहते हो सेपियंस, वो सेपियंस भारत से बाहर से आए, they were called first Indians. बाद में वो उत्तर पश्चिम के मेहरगढ़ आदि में भी बसे हुए थे। और लगभग सात हजार ईसा पूर्व में उधर ईरान से लोगों का एक समूह आया, वहां का जो जगरोस रीजन था, पर्वत वो माउंटेनस रीजन, वहां से कुछ माइग्रेशन हुआ और वो लोग एग्रीकल्चरिस्ट थे, तो वहां से उनका माइग्रेशन हुआ। तो यहाँ फर्स्ट इंडियंस और ईरान से आए हुए जो न्यू माइग्रेंट्स थे, दोनों ने मिलकर मेहरगढ़ के, अ, एक एग्रीकल्चर को डेवलप किया और फिर आगे चलकर उसको माना जाता है कि it has prepared the faint beginning of the future civilization. तो यहां पर ध्यान रखने वाली बात है, ये माइग्रेशन सात हजार ईसा पूर्व में हुआ है, जबकि harappa sabhyata छब्बीस सौ ईसा पूर्व में अस्तित्व में आया है। तो डायरेक्ट हम harappan civilization को आज भी डीएनए फुटप्रिंटिंग कोई इस तरह के माइग्रेशन को एक्सेप्ट नहीं कर रही है। तो ऑब्वियसली ये सिद्धांत आज तो कहीं भी जगह नहीं रखती, वो तो अपने आप में अब खंडित ही हो गई है। लेकिन उससे पहले भी हमारे पास बहुत सारे सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस ऐसे हैं जो इस बात को प्रूव नहीं होने दे रहा है कि हड़प्पाई लोग, अ, कहीं ना कहीं, अ, मेसोपोटामिया से आए थे और उन्होंने एक उन्नत सभ्यता को डेवलप किया। इस तरह की बात कहीं भी स्वीकृत नहीं है। तो इसके कारण क्या है, आप देखो दो तीन चार पांच चीजें दिखाओगे। यह है समकालीन मेसोपोटामिया के विपरीत मंदिरों की अनुपस्थिति। अब मेसोपोटामिया में मंदिर होते थे, पुरोहितों का शासन था, और ये जो पुरोहित थे वो पुरोहित जिगुरत, वहां के टेम्पल्स को जिगुरत बोलते थे। अब this is the ziggurat you can say, ये उनका टेम्पल है।
और वहां पर जो प्रिस्ट, अ, किंग है, प्रिस्ट किंग का कॉन्सेप्ट है, तो ये चीज तो वहां नहीं थी। यहां पर तो मंदिर जैसा कोई ऐसा स्ट्रक्चर मिला ही नहीं which you can identify as the temple. Religion है बट दैट इज नॉट मंदिर। तो दिस इज द थिंग। एंड देखो ये जिगुरत्स है, इस तरह के बने हुए थे। राजप्रसादों की लगभग अनुपस्थिति। अब you will find at both the places, Egypt and Mesopotamia, you will find the evidence of palaces और palatial buildings, but in Harappan civilization आपको पैलेशियल देखो महास्नानागार मिलेगा, पुरोहितावास मिलेगा, आ, जो प्रिस्ट हाउस है या द ग्रेट बाथ है, द, द ग्रेनरीज है, ये आपको मिलेंगे। बट किसी भी चीज को एज सच पैलेस की तरह आइडेंटिफाई करना ये मुश्किल है। तो एक बहुत बड़ा अंतर यह भी प्रकट करता है। और नेक्स्ट वन, मृतक संस्कार, द लास्ट बरियल की खर्चीली पद्धति अनुपस्थित। अब हड़प्पा में शासक वर्ग के लोग भी मरते थे, लेकिन आपको जैसे मिस्र में देखोगे कि इतने शान शौकत से शासकों को दफनाया जाता था कि in the all over the world you might have heard the name of the pyramids, pyramids of Egypt. Egyptian pyramid आज भी एक आश्चर्यजनक चीज में उसकी गिनती होती है। मरने के बाद इतनी ज्यादा द्रव्य और आभूषण को साथ में दफनाया जाना, इतना तक कि आप मिस्र मेसोपोटामिया में देखोगे कि नौकर को भी मारकर दफना देते थे। पुनर्जन्मवाद की अवधारणा थी कि जब, अ, पुनर्जन्मवाद या लाइफ आफ्टर डेथ, मृत्यु के बाद के जीवन, कि मृत्यु के बाद इन्हें जरूरत पड़ेगी इनकी सेवा की, इसलिए अब समझ सकते हो इतने द्रव्य और ऐसे बड़े-बड़े पिरामिड्स बने दासों के श्रम से, लेकिन आपको harappa sabhyata में कोई भी कब्र ऐसा नहीं मिलेगा जिसे आप शासक वर्ग के कब्र के रूप में पहचान सको। मृतक के साथ यहां भी आवश्यकता की कुछ वस्तुओं को दफनाई जाती है, लेकिन ध्यान रहे वो आवश्यकता की वस्तुएं सिर्फ वही है, कुछ मृदभांड है, पॉटरीज हैं और एक दो छोटे मोटे आभूषण हैं, बस उसी से काम चलाना होता है। यू विल फाइंड दैट कि they, uh, never try to idealize the dead body and the last burial, कभी भी उसको उन्होंने बहुत ज़्यादा तरजीह नहीं दी। तो वो भी एक अंतर का बिंदु प्रकट करता है। और नेक्स्ट वन, आक्रामक मनोवृत्ति का साक्ष्य नहीं। Harappan people did not appear to be aggressive in their approach. अगर आप उनके वेपन्स को ऑब्जर्व करोगे तो पाएंगे, आप पाओगे कि they are just maintaining offensive weapons but not defensive. उनके जो वेपन्स हैं, उनके जो हथियार हैं, वो आक्रामक है, रक्षात्मक नहीं। लेकिन आप कहोगे कि आपने तो कहा आक्रामक मनोवृत्ति नहीं है, तो बच्चों यही गौर करने वाली बात है, अगर हथियार आक्रामक है तो शिकार के हथियार है, अगर हथियार रक्षात्मक है तो युद्ध के हथियार है, वॉर वेपन्स। तो मतलब उनके जो हथियार है वो शिकार के हथियार है, युद्ध के हथियार नहीं है। नेक्स्ट वन, समकालीन मेसोपोटामिया से ईंटों की बनावट। अब ईंटों को देखिए, एक तो पहली बात कि इतनी पकाए गए ईंटें मेसोपोटामिया के लोग, अब पश्चिम एशिया में देखो वो डेजर्ट, उस समय भी तो तुम देखते हो कि वो डेंसली पॉपुलेटेड है, उतना फॉरेस्टेड नहीं है, तो उनके पास तो उतने उड, उड ही नहीं है कि जिनसे वो जलाते और फिर ब्रिक्स बनाते, ईंटों का निर्माण करते। तो उनके बहुत सारे, उनके ईंटें तो धूप में सुखाए गए ईंटें चलते रहे। यहाँ पर बेहतरीन पकाए गए ईंटें आपको मिलेगा उनके मकान, आपको देख को ऐसा लगेगा कि आज की तारीख में भी, आज की तारीख में भी बल्कि उनके ईंटें इतने बढ़िया थे कि जब भारत के पार्टीशन नहीं, ब्रिटिश के हुकूमत के टाइम में ही, तो पार्टीशन नहीं हुआ था, तो कहीं ना कहीं कराची और रावलपिंडी इन्हीं के बीच कहीं पर, या लाहौर या रावलपिंडी के बीच कहीं रेलवे लाइन बन रहा था, तो कॉन्ट्रैक्टर्स ने हड़प्पा के बहुत सारे ईंटों को निकालकर रेलवे लाइन के नीचे बिछा दिया, क्योंकि इतने यूजेबल ब्रिक्स थे। आप समझ सकते हो कि उसने पकाकर कितने बेहतरीन ब्रिक्स बनाए थे। तो it was good thing and very important thing in context of Harappan people. तो यहां पर आप उसे देखते हो। नेक्स्ट, सबसे प्रमुख अंतर विकसित नगर निर्माण योजना में, मैं आगे नगर निर्माण योजना की चर्चा करूंगा। नगर निर्माण तो इतनी बेहतरीन है कि ऑल ओवर द वर्ल्ड उस समय के कॉन्टेम्पररी वर्ल्ड के लिए अगर अनुकरणीय है तो छोड़िए, आज के वर्ल्ड के लिए वो अनुकरणीय है। अब नेक्स्ट वन आप जाते हो, क्रमिक उद्भव का सिद्धांत। अब ये धारणा देखो खंडित हो चुकी है, जो मैंने पीछे बताया। आज जो धारणा है, ये धारणा कहती है कि harappa sabhyata का क्रमिक उद्भव हुआ, it was the gradual evolution. और इस क्रम में आपको देखना पड़ेगा कि थोड़ा सा बच्चे जो harappa sabhyata पढ़ते हैं उनसे मैं फिर गुजारिश करूंगा कि harappa sabhyata को अलग मत देखना, नहीं तो आप उसको नहीं समझ पाओगे। आप एक समग्रता से देखना। पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल तो थोड़ा पीछे छूट जाता है, क्योंकि उस समय लोग बड़े पाषाण उपकरण या फिर माइक्रोलिथ्स का उपयोग करते हैं और शिकारी और खाद्य संग्राहक ही हैं, they are hunters and food gatherers. But whenever you will move to Neolithic period, तो पहली बार एग्रीकल्चर का आरंभ हुआ। तो बहुत सारे बच्चे उसको नहीं समझ पाते हैं, तो इसलिए मैं आपको बताऊं कि मैं थोड़ा सा फिर उस मैप, मैप तो हालांकि आप नहीं देख पा रहे होगे, लेकिन मैं फिर भी एक मैप पर लाता हूं कि एक्चुअली एक बच्चों में एक सामान्य धारणा ऐसी लगती है, इंडिया का मैप आप अगर नहीं देख पा रहे हो तो कम से कम अपने मन में आप विजुअलाइज कर लो। एक बच्चों में एक आम धारणा यह है कि जैसे नियोलिथिक एज यानी नौपाषाण काल छठी सदी ईसा पूर्व में आरंभ हुआ, तो सामान्यतः यह गलतफहमी हो जाती है कि छठी सदी ईसा पूर्व में भारतीय उपमहाद्वीप में चारों तरफ नौपाषाणकालिक स्थल फैल गए। That is wrong.
And that is the wrong perception. ऐसा नहीं है। अगर एक या दो स्थल भी नौपाषाण काल के चरण में पहुंच गए तो इसका मतलब है कि नौपाषाण काल का आरंभ हो गया। लेकिन ध्यान रहे कि जब हम गणना करेंगे, और बच्चे तुम लोग जब history में पढ़ोगे, इस पीरियड को कहते हैं pre history and proto history. तो प्री history में आपका आता है पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल, और प्रोटो history के दो अलग-अलग क्राइटेरिया है। एक क्राइटेरिया है लिपि का प्रयोग और दूसरा क्राइटेरिया है एग्रीकल्चर की शुरुआत। और दोनों क्राइटेरिया को आप मिला दोगे तो फिर आपका नौ पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल, harappa sabhyata, ये सभी चले आते हैं प्रोटो history यानी आद्य ऐतिहासिक काल में। तो अगर आप आद्य ऐतिहासिक काल पर नजर डालेंगे तो आप you will just come to realise, तो आप पाएंगे कि एक्चुअली इस काल में चलकर जैसे पूरा पाषाण काल है, फिर मध्य पाषाण काल आया और फिर नौपाषाण काल, पहले मेहरगढ़ को माना जाता था, अब लाहौर देव को माना जाता है, एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई। तो अब एग्रीकल्चर एक ही क्षेत्र में शुरुआत हुई, लेकिन अगर भारतीय उपमहाद्वीप पर आप नजर डालोगे तो बाकी कुछ मध्य पाषाण कालिक चरण पर है। अब देखिए मेहरगढ़ लगभग छह हजार ईसा पूर्व का स्थल है। उस समय जब मेहरगढ़ में कृषि की शुरुआत हो गई, उस समय आप दक्षिण भारत, प्रायद्वीपीय भारत तो बहुत पीछे और भी पीछे चल रहा है। आप इवन गंगा घाटी में, कश्मीर में और बाकी क्षेत्रों पर भी अपना नजर डालोगे तो सब विकास के भी निचले स्तर पर है। तो मैं ये बताना चाहता कि अगर पूरी भारतीय उपमहाद्वीप पर नजर डालोगे तो आप देखोगे कि सबसे लीडिंग रीजन उत्तर पश्चिम में यह है, सबसे लीडिंग रीजन है उत्तर पश्चिम का रीजन। सबसे पहले वहां पर नौपाषाण काल ने अपने आप को मैनिफेस्ट कर और बड़ी मजबूती से मैनिफेस्ट किया, बड़ी मजबूती से। मतलब मेहरगढ़ में आप देखोगे तीन प्रकार के गेहूं हैं, तीन प्रकार के जौ का प्रोडक्शन होता है, कपास का साक्ष्य मिला है, कॉटन और डेट्स खजूर टाइप की जो एक प्रोडक्शन है उसका साक्ष्य मिला है। और उसके बाद लगभग छह हजार ईसा पूर्व और चार हजार ईसा पूर्व के बीच उत्तर पश्चिम में बहुत सारे स्थल जिसके नाम से अभी आप वाकिफ नहीं होंगे, जैसे उसमें आते हैं किलीगल मुहम्मद है, रहमान ढेरी है, ये सब बहुत सारे स्थल प्रकाश में आते गए। तो मैं ये कहना चाहता कि जिसे हम harappa sabhyata कहते हैं वो harappa sabhyata का आधार छठी सदी ईसा पूर्व से ही विकसित होना शुरू हो गया, क्योंकि जिसे कहते हो समृद्ध ग्रामीण बस्तियां वो उत्तर पश्चिम में विकसित हुई। फिर बच्चों लगभग बत्तीस सौ ईसा पूर्व और छब्बीस सौ, इसलिए देखिए पहला हम इस डायग्राम पर आपको लाते हैं, आप इस पर एक नजर डाल लीजिए, हम थोड़ा हट जाते। देखिए उत्तर पश्चिम की समृद्ध कृषक बस्तियां पचपन सौ ईसा पूर्व से बत्तीस सौ ईसा पूर्व। फिर आप दूसरा देखिए आरंभिक हड़प्पा चरण बत्तीस सौ ईसा पूर्व से छब्बीस सौ ईसा पूर्व।
उसके आगे देखिए हड़प्पा चरण 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व। उसके आगे देखिए परवर्ती हड़प्पा चरण 1900 ईसा पूर्व से 1300 ईसा पूर्व। तो यहाँ पर कुल मिलाकर समृद्ध ग्रामीण बस्तियां आएगी। फिर ये चरण आता है जब कुछ नया तकनीकी विकास होगा, जिसे आप कहते हो आरंभिक हड़प्पा चरण, early Harappan civilization. The first one is the prosperous village society in Neolithic period between 5500 BCE to 3200 BCE. Then comes the turn of proto historic phase, uh, sorry, uh, early, uh, early Harappan civilization and early Harappan phase, and it commences between 3200 BC to 2600 BC. इसमें आपको महत्वपूर्ण इनोवेशन देखने को मिलेगा। तांबे का प्रचलन, कॉपर। यही समय है कि आपको ग्रेनरीज का डेवलपमेंट देखने को मिलेगा एग्रेरियन सरप्लस के कारण। और इस समय बोट का प्रयोग शुरू हुआ है, हल, प्लाव, प्लाव, हल का प्रयोग शुरू हुआ है। अब बड़े-बड़े रक्षात्मक दीवारें बनी है, धान्य कोठारों का निर्माण हुआ है। तो ये जिसे तुम कहते हो इस फेज में आकर और तब जाकर harappa sabhyata का मुख्य रूप से आधार तैयार हुआ है। अब तब 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व में विकसित harappa sabhyata प्रकाश में आई है। अब आपके मन में भी जिज्ञासा होगी, थोड़ी हमें भी मन में बेचैनी है कि काश हम इसकी पूरी थियरी आपके साथ डिस्कस कर पाते। लेकिन मैं फिर एक बार बता दूं कि यह पूरा एरिया हम 4 क्लास में लेते हैं, लेकिन मुझे एक क्लास में आपको समझाना है, इसलिए यहाँ पर मैं थोड़ा अपने आप को रोकूंगा। मैं थोड़ी सी आपको झलक दे देता हूँ कि अब विद्वानी मानते हैं कि लगभग 5500 ईसा पूर्व से उत्तर पश्चिम में जो समृद्ध कृषक बस्तियां हैं वहीं से धीरे-धीरे परिवर्तन शुरू हुआ और नए तकनीकी विकास के परिणाम स्वरूप उत्तर पश्चिम का क्षेत्र नगरीकरण की अवस्था में पहुंच गया। लेकिन यहां पर भी विवाद के एक दो मुद्दे हैं। जैसे गॉर्डन चाइल्ड जैसे विद्वान हैं, वो तकनीकी पर बहुत बल देते हैं। वो कहते हैं जब तकनीकी आई तो तकनीकी से प्रोडक्शन बढ़ा और प्रोडक्शन से फिर, अ, सरप्लस आया और सरप्लस ने अर्बनाइजेशन लाया। जो नॉट नेचुरल एक होता है कि जब आपके, जब जरूरत से ज़्यादा आप उत्पादन करते हो तो उस उत्पादन के परिणाम स्वरूप बहुत लोग एग्रीकल्चर से निकलकर अपने आप को क्राफ्ट यानी शिल्प में लगा लेते हैं, बहुत लोग व्यापार की तरफ चले जाते हैं, बहुत लोग निर्माण कार्य में लग जाते हैं, बहुत शासक वर्ग में शामिल हो जाते हैं, कुछ पुरोहित वर्ग में शामिल हो जाते हैं। तो डिवीजन ऑफ लेबर शुरू होता है, इकोनॉमी को एक बड़ा स्ट्रांग जोल्ट मिलता है एंड धीरे-धीरे वो अर्बनाइजेशन की अवस्था में पहुंच जाता है। लेकिन मैं यहां पर एक बात आपको बताना चाहूंगा कि केवल प्रोडक्शन सरप्लस, कुछ विद्वान मानते हैं कि प्रोडक्शन सरप्लस ही अपने आप में काफी नहीं होता है। एक ऐसी एजेंसी चाहिए जो सरप्लस को खींच खाच कर एक स्थान पर ला सके, then it will culminate into urbanisation.
जब तक वह उस सरप्लस उत्पादन को एक जगह पर जमा नहीं कर पाता तब तक वो नगरीकरण की अवस्था में नहीं पहुंच सकता है। तब आपके मन में जिज्ञासा होगी, यह अथॉरिटी कौन होगा जो दूरवर्ती क्षेत्रों से खींच खाच कर एक जगह पर ला सकेगा। तो ऐसे बच्चों दो ही अथॉरिटी हो सकती है, एक तो शासक वर्ग के लोग हो सकते हैं जो अपने, जो इस्टेब्लिश अपने आप को कर सकते हैं और फिर वो दूर दराज में टैक्स लगाकर लोगों को खींचकर उस अतिरिक्त धन को एक खास स्थल पर ला सकते हैं, या फिर दूसरा वह हो सकता है जिसे कहते हो प्रीस्ट क्लास या पुरोहित वर्ग। और अगर आप मेसोपोटामिया से समानता दिखाओगे तो मेसोपोटामिया में एक जगह है उसका नाम है उरुक। तो उरुक में कैसे एक रूरल सोसाइटी अर्बन सोसाइटी में उसका ट्रांजिशन हुआ, संक्रमण हुआ, उसका साक्ष्य हमें मेसोपोटामिया से मिलता है। तो मेसोपोटामिया में सरप्लस प्रोडक्शन को बनाने में और सरप्लस प्रोडक्शन को कहीं ना कहीं, अ, अर्बनाइजेशन की अवस्था में ले आने में प्रीस्ट क्लास का बहुत बड़ा रोल रहा है। तो इसलिए कुछ विद्वान मानते हैं कि harappan civilization के अर्बनाइजेशन में रूलिंग क्लास और प्रीस्ट क्लास इन दोनों में से किसी एक का रोल ज़्यादा डिसाइसिव था। और कम से कम एक प्रमाण, एक दो प्रमाण तो मिल ही गए हैं। आपने अगर सुना होगा तो एक तो मोहनजोदड़ो एक स्थल है, तो मोहनजोदड़ो में एक दाढ़ी वाले साधु की मूर्ति की चर्चा आपको मिलेगी जो एक चादर ओढ़ा हुआ है, उसकी दाढ़ी है। आपको एनसीईआरटी बुक या कहीं भी आपको उसका फिगर भी देखने को मिलेगा। और एक महास्नानागार का तो नाम सुना ही है, तो महास्नानागार या ग्रेट बाथ है, उसका संबंध कहीं ना कहीं रिचुअल बाथ, आनुष्ठानिक स्नान से जोड़ा जाता है, वो भी कोई ना कोई धर्म से जुड़ी हुई चीज लगती है। तो एक प्रीस्ट क्लास वहां रहा होगा। अब एक विद्वान फेयर सर्विस महोदय ने तो इसी आधार पर सिद्ध करने का प्रयास किया है कि role of religion in Harappan civilization. Sirin Ratnakar हैं और ग्रेगरी पॉशेल नामक विद्वान हैं, वो मेसोपोटामियाई व्यापार को बहुत ज्यादा महत्व देते हैं अर्बनाइजेशन के उद्भव में। वो कहते हैं कि मेसोपोटामियाई व्यापार ने उसमें अहम भूमिका निभाई, बिना उस व्यापार के यह संभव नहीं था। लेकिन हमारे एक विद्वान है डी के चक्रवर्ती, जो थोड़ा मैंने कहा कि दक्षिणपंथी और अति राष्ट्रवादी है, तो उन्होंने इस बात का खंडन किया। उन्होंने कहा हालांकि उनका तर्क सही है, मैं भी उनसे एग्री करता हूं। उन्होंने कहा कि देखो दो तीन बातें हैं। पहली बात है कि क्या आपके पास ऐसा निश्चित आंकड़ा है जिसे यह पता चलता हो कि भारत और मेसोपोटामिया के बीच किस हद तक व्यापार चल रहा था, पहली चीज। दूसरी चीज कि उन्होंने यह कहा कि पश्चिम एशिया के क्षेत्र की तुलना में भारत का जो रीजन है वह स्वयं इंडिया का रीजन ज्यादा प्रॉस्पेरस है, और अगर इंडिया का खुद का रीजन ज्यादा प्रॉस्पेरस है तो इंडिया अपने अर्बनाइजेशन के लिए पश्चिम एशिया पर कौन निर्भर रहेगा।
It is wrong, it is a wrong notion. तो इस आधार पर, जो रॉन्ग नोशन की अवधारणा के आधार पर उन्होंने इस बात का खंडन किया, कहा कि नहीं ये अनबिलीवेबल है। तो इस बात को उन्होंने एक तरह से अस्वीकार कर दिया है। और एक बात और भी है, जब मेसोपोटामिया के ट्रेड के रोल की बात होती है तो अब तो नए रिसर्च में बताते हैं कि डायरेक्ट हड़प्पाई व्यापारियों की पहुंच मेसोपोटामिया तक थी भी नहीं, बल्कि आपको मेसोपोटामिया से पहले एक जगह आती है फारस की खाड़ी। फारस की खाड़ी में एक जगह उस समय हुआ करता था फैलका और बहरीन। तो अब तो यह तर्क दिया जाता है कि यह फैलका और बहरीन के व्यापारी थे, जो फैलका और बहरीन के व्यापारी ने इस व्यापार में जमकर मध्यस्थ की भूमिका निभाई है। तो अब तो पूरा का पूरा श्रेय मेसोपोटामियाई व्यापार को दिया भी नहीं जाता। तो बच्चों इस प्रकार से हम देखेंगे। अब बच्चों जब 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व हड़प्पाई चरण माना जाता है और 1900 ईसा पूर्व में harappa sabhyata का पतन माना जाता है। मेसोपोटामिया के साहित्य में harappa sabhyata के लिए टर्म का प्रयोग किया जाता था मेलुहा। 1900 ईसा पूर्व के बाद मेलुहा की चर्चा बंद हो गई, तो इससे यह अर्थ लगाया जाता है कि harappa sabhyata का उस समय तक पतन हो गया। तो अब उसके बाद भारतीय उपमहाद्वीप में जो परिदृश्य है, लास्ट में मैं थोड़ी चर्चा इसकी करूंगा, क्योंकि सबसे बड़ी चुनौती हमारे सामने होती है कि हमारी अवधारणा या हमारा कॉन्सेप्ट स्पष्ट हो। मतलब हमने एक गौर किया है कि वैदिक सभ्यता से पहले जो भी harappa sabhyata का जो बच्चे अध्ययन करते हैं, तो प्रायः वो harappa sabhyata, सॉरी, वैदिक सभ्यता से पहले का इतिहास का अध्ययन करते हैं। तो नॉर्मली होता क्या है कि जहां से आप वैदिक सभ्यता का अध्ययन करते हो, वहां से अध्ययन के साक्ष्य के रूप में जो साहित्यिक साक्ष्य है उसका महत्व काफी बढ़ जाता है। और harappa sabhyata से, सॉरी, वैदिक सभ्यता से पहले, चाहे वह पूर्व ऐतिहासिक काल हो या आद्य ऐतिहासिक काल हो, आपके अध्ययन में पुरातात्विक साक्ष्य की बड़ी अहमियत बनी रहती है। तो नॉर्मली होता क्या है कि उसका अध्ययन जो बच्चे करते हैं तो उनको ये बात पता ही नहीं चल पाता है, वो इस बात को नहीं महसूस कर पाते कि उन्होंने जो अध्ययन किया है वह अध्ययन में साहित्यिक साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, इसलिए उनको कम ही प्रकाश उन चीजों पर पड़ता है। वो मुख्य रुचि केवल harappa sabhyata में ले पाते, न पूरा पाषाण काल, न मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल में भी कम रुचि। और harappa sabhyata के पतन के बाद भारतीय उपमहाद्वीप का परिदृश्य कैसा रहा उसकी अवधारणा उन्हें डेवलप भी नहीं कर पाती। लेकिन आज मैं कम से कम इतने कम समय में मैं पूरी अवधारणा तो आपका स्पष्ट नहीं कर पाऊंगा, लेकिन हां मैं कम से कम उसकी झलक आपको जरूर दूंगा। तो आप 1900 ईसा पूर्व से 1300 ईसा पूर्व के बीच देखते हो। अब मॉडल प्रश्न मैंने एक दो उठाया है। क्या harappa sabhyata का अकस्मात उद्भव हुआ?
जैसे अगर आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि did Harappan civilization spring up suddenly, क्या harappa sabhyata का अकस्मात उद्भव हुआ, तो जाहिर है आप हाँ नहीं कहेंगे। और ये क्वेश्चन का डायरेक्शन कहाँ होगा यह भी पूछा नहीं है, कभी भी आपको पूछा जाएगा। इसका डायरेक्शन मेसोपोटामियाई उत्पत्ति की तरफ होगा। तो आप पहले मेसोपोटामियाई उत्पत्ति का सिद्धांत बताओगे, फिर उसका खंडन करते हुए, और तब एक डायरेक्शन इस दिशा में ले जाके छोड़ दोगे कि harappa sabhyata के उद्भव को क्रमिक विकास के संदर्भ में समझने की जरूरत है। दूसरा, क्या मेसोपोटामियाई उत्पत्ति का सिद्धांत harappa sabhyata के उद्भव की वास्तविक व्याख्या कर पाता? यही प्रश्न प्रकारांतर से बदल कर आपको दिया गया है कि does the theory of Mesopotamian origin explain the true, uh, truth about the origin of Harappan civilization. तो यहां भी आपको इसके अगेंस्ट में ही जाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि मेसोपोटामियाई उत्पत्ति की अवधारणा क्या है, आप क्यों इससे सहमत नहीं हैं, और फिर आपको हल्का सा क्रमिक उद्भव जो ग्रेजुअल एवोल्यूशन है उस सिद्धांत की तरफ संकेत देकर छोड़ देना होगा। फिर नेक्स्ट वन आप देखते हो harappa sabhyata के उद्भव में कौन सा सिद्धांत अधिक तार्किक लगता है, अपने मत के पक्ष में उत्तर दीजिए। तो जाहिर है कि इस क्वेश्चन में भी आप क्रमिक उद्भव के सिद्धांत में जाओगे। वैसे आप कहोगे इसमें तो दो ही सिद्धांत हैं, मेसोपोटामियाई उत्पत्ति का और क्रमिक उद्भव का सिद्धांत। यहाँ पर मैं थोड़ा आपसे डिफर करूंगा। एक्चुअली अब कुछ विद्वानों ने इस पर कुछ अन्य बातें भी कर दी है। जैसे मैं आपको बताऊं कि कुछ ऐसी स्कॉलर्स हैं जो सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि वैदिक आर्यंस भारत में हड़प्पन से पहले थे और वैदिक आर्यंस ही harappa sabhyata के फाउंडर थे। तो इस तरह का अति राष्ट्रवादी रुझान आता है। इसका कारण यह है कि कहीं ना कहीं लोग वैदिक को भारत के हिंदुत्व से जोड़ लेते हैं, तो भारतीय सभ्यता के केंद्र में ही वैदिक आर्यों को रख लेते हैं। तो कोई भी इंडिया के ऐसे अचीवमेंट का बखान ही नहीं करना चाहते जहां वैदिक आर्यंस नहीं हो। और वैदिक आर्यन से पहले के लोग इतने विकसित होंगे जिसने दुनिया का सबसे चुस्त एंड दुरुस्त नगर डेवलप कर लिया, ये बातें कुछ लोगों को पच नहीं पाती है। तो यही वजह है कि <laughs> harappa sabhyata के फाउंडेशन में भी वे वैदिक आर्यंस को जोड़ना चाहते हैं। लेकिन हाँ, इनके तमाम प्रयासों के बावजूद भी यह धारणा आज कहीं भी स्वीकृत नहीं। अब देखिए आपसे कि अब देखिए ये इतना स्टैंडर्ड क्वेश्चन 2016 में पूछा था, ये जो सबसे नीचे हमने रखा है, इसको मुझे लगता है कि अधिकांश <laughs> बच्चे इस क्वेश्चन के साथ जस्टिस नहीं कर पाएंगे। इसकी वजह है, ये क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है, समझाइए कि क्या कारण है कि अधिकांश ज्ञात हड़प्पाकालीन बस्तियां लवणीय भूजल वाले अर्धशुष्क क्षेत्रों में अवस्थित हैं।
अब जी इसको थोड़ा सा ज्योग्राफिकल लोकेशन और थोड़ा भूगर्भ शास्त्र का भी ज्ञान हल्का सा चाहिए होगा। कभी कभी देखो, कई बार आप मान के चलो कि यूपीएससी के जो क्वेश्चन सेटर है उनका भी अपना एक ईगो होता है, वो एक आध क्वेश्चन ऐसा रखते हैं कि बच्चों के एम्बिट से बाहर रहे। और यही वजह है बच्चों की मैं हमेशा आपको कहता हूं कि हम केवल पुस्तकीय ज्ञान पर निर्भर ना रहे, क्योंकि देखो मैं तो इतने पुस्तकों के कॉन्टैक्ट में रहता हूँ तो, लेकिन मैं आपको बताऊं कि किसी पुस्तक में तो मैंने इसका आंसर नहीं देखा है। तो आप कहेंगे आपने इसे कैसे सॉल्व किया, तो अंतर्दृष्टि से। अंतर्दृष्टि कैसे आती है, तो आप अगर बहुत सारे थियरीज वगैरह और नज़र डालते हो, आंख कान खुला रखते हो, तो कुछ ना कुछ चीज़ें आपको को कहीं ना कहीं से लिंक होके आ जाती है, यही फायदा होता है, अदरवाइज कुछ नहीं। अब देखो ये जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि व्हाट, uh, मेक अस क्लियर कि most of the known Harappan sites originated in the salt region or salty water region or saline water region, better to saline water region and semi-arid region. मतलब हड़प्पा के जो अधिकतर नोन साइट्स थे वो सेलाइन वाटर रीजन में और सेमी एरिड रीजन में स्प्रैंग अप हुआ, विकसित हुए। इसको समझाइए। तो पहले आप एक मिनट आंख बंद करके इंडिया का मैप सोचिए, बताइए इमेज में आ गया? मैं मान के चल रहा हूं आप हमारे सामने बैठे हुए हैं, आंख बंद करिए, इंडिया के मैप को दिमाग में लाइए, ला रहे हैं। उत्तर पश्चिम में, आज का नहीं, उस समय के उत्तर पश्चिम में चलेंगे तो इंडस नदी देखिए और इंडस से लेकर सतलज वगैरह का जो रीजन है, और वहां से बढ़ते हुए आप इंडस गंगेज डिवाइड में आइए, जो सिंधु और गंगा का विभाजक रेखा है। उसके बाद आप ऊपरी गंगा दोआब में आइए। ऊपरी गंगा दोआब का मतलब है आप देहरादून से शुरू करिए और पहुंच जाइए इलाहाबाद तक, जहां confluence of Ganges and Yamuna है, that is called upper Gangetic basin. अब now you have to move to the middle Gangetic valley that starts from Allahabad and reaching up to Bhagalpur Champa. तो मतलब आज का बिहार का जो भागलपुर है, तो वहां तक आप आएंगे। उसके बाद उधर ब्रह्मपुत्रा की घाटी लोअर हो जाता है। तो आप देखेंगे उस समय जिसको आप आज इंडस रिवर कहते हो, इंडस रिवर में उस समय वर्षा की जो मात्रा हुआ करती थी वो वर्षा की मात्रा लगभग दस सेंटी, हाँ, हाँ, दस सेंटीमीटर से 25 के करीब के थी। तो हमारे वर्षा की मात्रा कम थी तो जंगल विरल थे। और वहां से जब इंडस गंगा डिवाइड में आओगे तो 25 सेंटीमीटर से लगभग 37 सेंटीमीटर तक पहुंच गई वर्षा की मात्रा, तो उससे थोड़ा जंगल इधर ज्यादा होगा। फिर अपर गंगेटिक बेसिन में आओगे तो आपको दिखता है 37 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर, तो इधर कुछ और भी जंगल ज्यादा होगा। और जब आप मिडल गंगेटिक वैली में जाते हो तो वहां पर एक सौ 60 से 125 सेंटीमीटर, तो जंगल ज्यादा घने हैं। और उससे जब ब्रह्मपुत्रा घाटी में जाते हो तो 250 सेंटीमीटर तक पहुंच जाता है, तो वहां जंगल काफी घने हैं। तो वैसे भी अगर ज्योग्राफिकली आप देखोगे तो उत्तर पश्चिम का जो क्षेत्र है वो सबसे पहले आबाद हुआ है। Civilisation इसलिए उत्तर पश्चिम में आई है। और ध्यान रहे, Civilisation या सभ्यता उत्तर पश्चिम से पूरब की तरफ गई है, नॉट वाइस वर्सा। तो अब वहां जंगल विरल है तो वहां पर जंगल को तांबे अथवा कांसे के उपकरणों से काटा जा सकता है, जंगलों को साफ किया जा सकता है। लेकिन अब जब जैसे जैसे जंगल घने होते जाएंगे तो अब इसमें थोड़ा विवाद है कि मैं यहां नहीं पढ़ना चाहूंगा। मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि मध्य गंगा घाटी में जंगलों की सफाई के लिए लोहे के उपकरणों का आना आवश्यक था। खैर, इस विवाद में मैं यहां नहीं पढ़ना चाहता। तो अर्ध शुष्क क्षेत्र है तो जंगल की कटाई आसान होकर और भूमि को आबाद करना संभव होगा। अब दूसरा टर्म देता है सैलाइन वाटर। सैलाइन वाटर का क्या है, उधर पानी खारा है तो जिसको कहते हो भूजल वाटर, वो पोर्टेबल नहीं है, पीने लायक नहीं होता था। इधर आप ईस्ट में आओगे तो अब देखो उधर आपको जो भी बस्तियां मिली है सब नदी की घाटी में मिली है। अब पूरब की तरफ आओगे, आर एस शर्मा ने उत्तरी बिहार, नेपाल आदि में शोध किया है, जिसको मध्य गंगा घाटी भी कहते हो। तो यहाँ पर छोटे छोटे नेचुरल स्ट्रीम्स होते थे, तालाब होते थे, झरने होते थे। तो छोटे छोटे जो तालाब होते थे तो वहाँ आसपास जंगल नष्ट हो जाता था और छोटे छोटे तालाब में पानी नेचुरली उपलब्ध होती थी और इधर का पानी मीठा होता था। तो लोग उसी तालाब के इर्द गिर्द बस जाते थे और मीठा पानी पीते थे। उधर जो उत्तर पश्चिम का ओरिजिन है वो वो सैलाइन वाटर वाला रीजन है, तो लोगों को पानी पीने के लिए मजबूरी होती कि उनको नदी किनारे बसना पड़ता। और नदी किनारे क्योंकि दूसरा साधन है कि आप वाटर हार्वेस्टिंग करिए, जैसा कि धौलावीरा में देखने को मिलता है। लेकिन अब वाटर हार्वेस्टिंग करके आप कितना पानी को एक्वायर करेंगे, ये तो ऊंट के मुख में जीरा के बराबर है। तो वाटर हार्वेस्टिंग तो बहुत कारगर चीज उस समय के लिए नहीं है, कोशिश है एक। तो वो क्या करते थे कि वो नदी के किनारे बसते थे। अब नदी के किनारे बसने के कारण उनको दो नेचुरल बेनिफिट मिलता था जो हमें ध्यान रखना चाहिए। एक नेचुरल बेनिफिट यह था कि नदी किनारे के बसने के कारण एक उनको जलोढ़ मिट्टी जो नदी प्रत्येक वर्ष बाढ़ में बहा कर लाती थी वो फर्टाइल सॉइल मिल जाता था, जहां वो बेहतर एग्रेरियन प्रैक्टिसेस कर सके, कृषि कार्य कर सके। और दूसरा, वहां पर उनको एक बड़ा ही चीप ट्रांसपोर्टेशन, यानी बड़ा ही सस्ता परिवहन का साधन नदी के माध्यम से मिल गया, तो विभिन्न स्थल एक दूसरे से जुड़ सके और वस्तुओं का आदान प्रदान कर सके। तो ये दो बेनिफिट उनको मिल गए उधर, जो बेनिफिट इधर नहीं मिला था। तो बच्चों अब इसको सोच कर निकालना पड़ेगा और आप समझ ही सकते हो कि इस तरह का चैलेंजेस कई बार आते हैं। अब हम हड़प्पाई शासक वर्ग की विलक्षणता क्या थी इस पर भी थोड़ी चर्चा करेंगे, वो भी इंपॉर्टेंट विषय है।
अब हमारे सामने मुद्दा है, आप एक नज़र डालें, मैं थोड़ा पीछे हट जाता हूं ताकि आप देख सकें उस टाइटल को। हड़प्पाई शासक वर्ग की विलक्षणता क्या है, इस पर काफ़ी रिसर्च हुए हैं। डीपी अग्रवाल हैं और कई हिस्टोरियंस हैं जिन्होंने इस बात को हाईलाइट किया है। बहुत इंपॉर्टेंट इश्यू है। देखो, अगर आप हड़प्पाई शासक वर्ग की तुलना, उनका कंपैरिजन आप अगर मेसोपोटामिया और मिस्र के शासक वर्ग के साथ करोगे तो अंतर के बिंदु स्पष्ट हो जाएंगे। अब समझो कि मिस्र के शासक वर्ग, मेसोपोटामिया के शासक वर्ग, वो कितना ऑटोक्रेटिक थे, कोअर्सिव पावर का, दंड शक्ति का इस्तेमाल करते थे, दासों के श्रम का शोषण करके लोगों पर टैक्स लगाकर बड़े-बड़े पिरामिड बनाए। मेसोपोटामिया में बड़े-बड़े जिगुरत बने और वहां भी लोगों के श्रम का बेतरह दोहन किया गया। लेकिन हड़प्पाई लोगों, हालांकि यहाँ पर भी आपको दास जैसे कुछ चीजें मिलती है, लेकिन उनकी दशा खराब नहीं है। और वो दास एग्जैक्टली है या नहीं हमें पता भी नहीं, क्योंकि लिपि तो पढ़ी नहीं गई है। लेकिन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से पंद्रह कमरे वाले और सोलह कमरे वाले जो बैरक मिले हैं, उन बैरक से पता चलता है कि संभवतः दास होंगे। और चूंकि मोहनजोदड़ो, या हो सकता है श्रमिक का आवास हो, या कॉमन वर्कर्स भी हों, और मोहनजोदड़ो और हड़प्पा इन दोनों को माना जाता है उनके बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल सेंटर्स थे, और वहां पर इस तरह के श्रमिक आवास का होना नेचुरल था। तो मैं ये कहना चाहता कि वहां पर शासक वर्ग, दूसरी बात यह है कि उधर मेसोपोटामिया और मिस्र के शासक वर्ग ने बड़े-बड़े सार्वजनिक भवन बनाने पर बहुत ज्यादा खर्च किए। जब उनकी कॉमन पीपल थे वो, वो कच्ची ईंटों के मकान में रहते थे, वो मिट्टी के मकान में रहते थे, लेकिन हड़प्पाई शासक वर्ग के लोगों ने सार्वजनिक भवनों के निर्माण पर बहुत कम खर्च किया, लेकिन लोगों के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बहुत ऊंचा तक उठा दिया। और वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कहा जाता है कि in fact Harappan people enjoyed the you can say highest civil civic facility in the contemporary world. उस समय का जो समकालीन विश्व था उसमें हड़प्पाई लोगों ने जो सिविक फैसिलिटीज का उपयोग किया वो अन्यत्र दुर्लभ था। तो यह भी अपने आप में स्मरणीय चीज है। अब बेहतर गवर्नेंस, बेहतर गवर्नेंस आप समझ सकते हो कि उनका जो टाउन प्लानिंग है, जिसकी मैं फिर आगे चर्चा करूंगा। अब सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण। मकान सड़क के किनारे हैं, खिड़कियां पीछे बन रही हैं, किवाड़ पीछे खुल रहे हैं। सामने आप कह सकते हो प्रत्येक आंगन में कुएं हैं, उनके बीच कमरे हैं। तो ये सब चीजें जो एक तरह से लगता है किसी ने उसका आउटलाइन दिया है, प्लानिंग दी है। नालियां हैं, सड़क की नालियां हैं, गलियों की नालियां हैं, और सभी बहुत अच्छे ढंग से, बेहतर ढंग से हैं, ड्रेनेज सिस्टम। तो ये चीजें यह दर्शाती है कि किसी ने वहां पर एक प्लानिंग दी है और वो प्लानिंग का उल्लंघन करने की अनुमति किसी को नहीं है। तो you will find the Harappan administrative.
Class more efficient than even MCD of Delhi. तो अब ये चीजें आपको दर्शाती है कि कितनी अहम चीजें हैं। और युद्ध प्रिय नहीं, वो युद्ध प्रिय नहीं है क्योंकि उनके पास ऑफेंसिव वेपन्स नहीं दिखता है, ये सॉरी डिफेंसिव वेपन्स नहीं दिखता है, वॉर वेपन्स नहीं दिखता है। डिफेंसिव का मतलब है कि जैसे आप कवच पाते हो, आर्मर्स, तो ये डिफेंसिव है। तो आप अगर तलवार पाते हो, ढाल, तो ढाल डिफेंसिव है। तो डिफेंसिव वेपन्स होते हैं तो इसका मतलब युद्ध के वेपन्स हैं। तो इस तरह के वेपन्स, वेपन्स नहीं मिलते हैं। अब नेक्स्ट वन देखो, अब नगर निर्माण योजना, harappa sabhyata की सर्वाधिक विलक्षण विशेषता। आज भी आप ईंटों की बनावट देखिए, देखिए वो आंगन है, पता नहीं आपको विजिबल होगा, आई होप कि ये बीच में आंगन है। अब चूंकि उनका ऊपर का जो छत होता था वो अधिकतर लकड़ी का होता था, तो वो तो गल गए, मतलब वैनिश कर गया कोर्स ऑफ टाइम। लेकिन जो अंदर के जो ईंटों का उनका बेस बना हुआ था वो आज भी दिखेगा आपको। आप देखेंगे घर के पीछे जो नाली होगी वो आज भी आपको दिखेगी। वो आंगन में कुआं है, चारों तरफ कमरे बने हुए हैं, वो सीट देखो, ये महास्नानागार है मोहनजोदारो का महास्नानागार। ये सीटाडल एरिया, जैसे आप प्रत्येक टाउन को दो भाग में बांटा हुआ था, एक था सीटाडल एरिया, दूसरा था लोअर टाउन। तो सीटाडल एरिया जिसको कहते हो दुर्ग क्षेत्र, उस दुर्ग क्षेत्र में शासक वर्ग के लोग रहते थे, और लोअर टाउन जिसको निचला शहर कहते हैं उसमें कॉमन पीपल थे। लेकिन निचले शहर में भी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को उन्होंने बहुत बढ़िया बनाया हुआ था और बहुत ही बेहतर ग्रिड प्रणाली पर आधारित ग्रिड, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम पर काटती हुई सड़कें, जो मुख्य सड़कें हैं वो 10 मीटर चौड़ी है मोहनजोदड़ो में, दो बैलगाड़ियां एक साथ जा सकती थी। तो ये चीज अब देखिए, अब उनका है घर में नाल, घर भी एक मंजिली इमारत भी है और दो मंजिली भी है। तो अब क्या है कि जो दो मंजिली है उसके ऊपर के छत पर नीचे से पानी तो कंटेनर में ले जाते होंगे, ऊपर से पानी को नीचे लाने के लिए ड्रेन पाइप है। अब प्रत्येक घर में शौचालय है, स्नान घर है, और जो बाथरूम है उसमें उन्होंने क्या किया, उसका फर्श को ईंटों का बना हुआ है, बाकी कच्ची मिट्टी का है, लेकिन स्नान घर या बाथरूम का फर्श ईंटों का है, क्योंकि पानी गिरने से वहां कीचड़ ना फैले, इतनी सजगता है उनको। क्लीनलीनेस पर तो इतनी सजगता है, जिसको कहते हो स्वच्छता पर, जो वो विश्व के लिए अनुकरणीय है वो चीज। और अब गली, जब वो नाली उनकी निकलती है नीचे ड्रेन पाइप, तो उनके घर की नाली पिछवाड़े में मिलती है। अब देखो कितना बढ़िया टाउन प्लानिंग है उनका। उन्होंने पहले नाली बनाई, सड़कें बनाई, और तब मकान बनाए। आज की तारीख में क्या होता है, बिल्डर्स पहले मकान बना देते हैं फिर ड्रेनेज निकालते हैं। इसलिए भारत के सारे जो महत्वपूर्ण शहर हैं वहां पर ड्रेनेज एक प्रॉब्लम हो गया है, क्योंकि ड्रेनेज के लिए जगह ही नहीं छोड़ी गई है, सिटीज प्लान नहीं हो सके। लेकिन उस समय हड़प्पाई लोगों ने कितने प्लान सिटी बनाए, पहले नालियां बनाई, गलियां बनाई, सड़कें बनाई और फिर उन्होंने मकान बनाए। ये भी अनुकरणीय है अपने आप में उनका जो टाउन प्लानिंग है। और यहाँ पर देखिए ये ग्रेनरीज है, ग्रेनरीज ऊपर चूंकि लकड़ी का काम था तो आज उपलब्ध नहीं है, लेकिन नीचे आपको फर्श अभी भी दिखेगा। ये ग्रेनरीज के दृश्य हैं। और ये भी ग्रेनरीज है, ये मोहनजोदारो का ग्रेनरीज है और हड़प्पा से भी छः छः की कतार में बारह ग्रेनरीज मिली है। ये देखिए लोथल का डॉक यार्ड है। यहाँ पर जो बड़ा बोट होता था जिसको पहले जहाज बोलते थे, यहाँ पर पहले पानी हुआ करता था, तो यहाँ से वो निकलते थे और जाकर तब जाकर समुद्र में जाकर मिलते थे। तो लोथल एक महत्वपूर्ण बंदरगाह पोर्ट हुआ करता था, पोर्ट सिटी था। तो वहाँ का जो डॉक यार्ड है ये सबसे बड़ा स्थापत्य इसी को माना जाता है। तो वहाँ पर देखिए कि किस तरह से ईंटों का बना हुआ चारों तरफ से है और यहाँ से बोट्स जाते थे जो बिग जहाज थे। ये धौलावीरा, धौलावीरा जो आप देखते हो गुजरात में कच्छ क्षेत्र में है और ये बहुत बड़ा स्थल, बहुत बड़ा नगर माना जाता है। ये स्टेडियम है, लोग यहाँ बैठकर मनोरंजन देखते थे। बहुत तरह के गेम्स होते थे, जैसे जानवरों की लड़ाई होती थी, मुर्गों की लड़ाई होती थी, लोग बैठ के यहाँ पर आराम से उसे देखते थे। आज के स्टेडियम की तरह है, यहाँ पत्थर का उपयोग हुआ है। धौलावीरा का जो अधिकतर कंस्ट्रक्शन हुआ है उसमें पत्थर का उपयोग हुआ है। अब harappa sabhyata की सर्वाधिक विलक्षण विशेषता क्या थी? तो सर्वाधिक विलक्षण व्यवस्था में जैसा मैंने बताया कि विलक्षण जल प्रबंधन की चर्चा करिए आप, that is a very good thing, that is water harvesting. Second one, Dholavira में आपको वहां पर कुछ रिजर्वायर्स मिले हैं। वो रिजर्वायर्स ये बताता है कि उन्होंने जल संरक्षण का प्रयत्न किया था और उस समय हड़प्पाई लोगों के द्वारा जल संरक्षण का इतना बेहतर प्रबंधन किया जाए, ये अपने आप में बहुत अनुकरणीय चीज है, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। We have to keep this thing in our mind. तो ये जो जल प्रबंधन है वो दर्शाता है कि हड़प्पाई लोगों की सोच कितनी विकसित थी। नेक्स्ट वन आप देखते हो, हमने यहां पर दो क्वेश्चन रखा है। एक क्वेश्चन जीएस में आपका पूछा था 2014 में कि वर्तमान नगरीकरण को हड़प्पाई नगरीकरण से क्या इन, हाँ, वर्तमान नगरीकरण को हड़प्पाई नगरीकरण क्या इनपुट प्रदान करता है। तो ये बेसिकली मोदी के जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के जो स्मार्ट सिटी प्लान था तो उस smart city smart city plan उस समय बहुत ज़्यादा चर्चा में था। तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन सेटर ने इसी से प्रभावित होकर इस क्वेश्चन को सेट किया था कि कहाँ तक इनपुट प्रदान करते हैं। तो आप उन इनपुट के बारे में बताओगे कि यहाँ तक इनपुट प्रदान करते हैं, क्योंकि सबसे पहले आप दिखाओगे कि उनका जो टाउन प्लानिंग है वो आज के नगर नियामकों के लिए भी, जो टाउन प्लानर्स हैं उनके लिए भी इंस्पायरिंग हो सकता है। पहले सड़कें बनाई, गलियां बनाई, नालियां बनाई, फिर मकान बनाए। फिर आप बेहतर गवर्नेंस की चर्चा करो, आप यह भी चर्चा करो कि उन्होंने शासक वर्ग के लोगों का दृष्टिकोण कितना इगैलिटेरियन है, कितना समतामूलक है। उन्होंने सार्वजनिक भवनों के निर्माण पर कम खर्च किया, इन कॉमन पीपल के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को ज़्यादा ऊंचा उठाया। And last but not the least, you have to mention even about water harvesting, कैसे उन्होंने जल का उत्तम प्रबंधन किया। और ठीक नीचे वाला क्वेश्चन आपका जल प्रबंधन पर चला आता है। यहाँ पर देखो एक टर्म देखोगे, हड़प्पन की जगह सिंधु सरस्वती सभ्यता। अब देखो पहले इसको सिंधु घाटी की सभ्यता कहा जाता था, तो बाद में जब खुदाइयां ज्यादा हुई तो खुदाइयों के बाद पाया गया कि जैसे राजस्थान में एक नदी बहती थी घग्गर, और घग्गर की सहायक नदी थी हकरा, तो उसको कहते हैं घग्गर हकरा नदी। तो उसकी जो घग्गर हकरा की जो घाटियां थी उसमें ज्यादा स्थल निकल गए अपेक्षा की सिंधु नदी के स्थलों से। तो हुआ कि अब सिंधु की सभ्यता कहने का औचित्य है नहीं, तो इसको घग्गर हकरा सभ्यता कहा जाए। तो इसमें भारत में विद्वानों का एक वर्ग है जो घग्गर नदी की पहचान सरस्वती नदी से कर देते हैं, और सरस्वती नदी एक इमेजिनरी नदी है। हालांकि सरस्वती नदी को खोजने का बहुत ज्यादा दावा किया गया है, लेकिन तमाम प्रयासों के बावजूद भी अभी सरस्वती नदी हमारी आंखों से ओझल ही है। एक मिथक है, एक माइथोलॉजी है कि सरस्वती नदी पाताल में विलीन हो गई और फिर वो अब अंदर ही अंदर जाकर गंगा और यमुना के साथ इलाहाबाद के संगम पर जाकर उस कन्फ्लुएंस में मिल जाती है। But it is sheerly a mythology, not historically proved. तो इसलिए, लेकिन फिर भी कुछ विद्वान उसको सरस्वती कहते हैं। तो अब harappa sabhyata भी जब पार्टीशन ऑफ इंडिया हुआ तो हड़प्पा मोहनजोदड़ो जितने भी इंपॉर्टेंट स्थल थे वो तो चले गए पाकिस्तान में। आर्कियोलॉजिस्ट का एक वर्ग भी चला गया, आर मुगल वगैरह पाकिस्तान में। तो अब इंडिया के आर्कियोलॉजिस्ट के लिए क्राइसिस की स्थिति भी आ गई थी। और फिर इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के झमेले में indus valley civilization का स्टडी भी फंस गया, क्योंकि जो अपने को इंडिया से जोड़ रहे थे और अति राष्ट्रवादी कह रहे थे, उन्होंने सरस्वती शब्द का प्रयोग करना शुरू कर दिया कि in place of Indus valley civilization better to characterize it as Saraswati civilization. तो इंडस वैली यानी सिंधु नदी को पाकिस्तान से आइडेंटिफाई और सरस्वती नदी को हिंदुस्तान से आइडेंटिफाई किया जाने लगा। लेकिन चलिए, ये तो मैंने बहुत हल्के फुल्के टर्म में कहा, इससे हम लोगों को प्रभावित नहीं होना है। इसके लिए उपयुक्त शब्द है harappa sabhyata, क्योंकि पुरातत्व में यह परंपरा रही है, जिस पहले स्थल की खुदाई हुई है सभ्यता का नाम उस पहले स्थल के ऊपर पड़ा है। तो चूंकि हड़प्पा पहला स्थल है जिसकी खुदाई हुई है, तो that's why it should be characterise as Harappan civilization. तो अब नगरीय सभ्यता के तत्व, ये 2002 में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि नगरीय सभ्यता के what you know as urban civilization, what are the elements of urban civilization, ये बहुत पहले पूछा था। लेकिन यह ध्यान रखने की बात है, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज ये भी है, क्योंकि गॉर्डन चाइल्ड एक हिस्टोरियन है, उन्होंने कुछ इंडिकेटर्स बताए हैं, परंतु जो इंडिकेटर्स हमने दिए हैं वो केवल गॉर्डन चाइल्ड से लिया गया नहीं है। ये मैंने एक कॉमन बातें आपको कुछ दी है जो किसी भी नगरीय सभ्यता के लिए उस समय के लिए ये महत्वपूर्ण लक्षण हो सकता है। देखो, सुनियोजित निवास, जैसे गांव में जो निवास होते हैं अनियोजित होते हैं, unplanned, but that is planned settlement. तो planned settlement is the one feature, एक नजर आप लोग यहां डाल लीजिए एक बार। दूसरी, एक बड़ी जनसंख्या का गैर कृषि कार्य में लगा होना। अब you can not compare the towns those days with the present towns, क्योंकि आज के टाउन में आपको टाउन में किसान नहीं दिखेंगे, उसमें टाउन में भी किसान दिख जाते थे, क्योंकि गांव और शहर के बीच वैसा कोई वाटर टाइट कंपार्टमेंट नहीं होता था। तो वहां पर खैर किसान भले ही दिख जाए, लेकिन वहां ज्यादा संख्या तो व्यापारियों शिल्पियों की होगी और शासक वर्ग के लोगों की होगी। तो इसलिए एक बड़ी जनसंख्या का गैर कृषक क्षेत्र में गैर कृषि कार्य में लगा होना भी इसकी विशेषता है। तीसरी विशेषता है विशाल आकार। अब नॉर्मली माना जाता है कि एक विलेज का आकार चार हेक्टेयर से अधिक नहीं होना था उस समय, और एक टाउन का आकार 20 हेक्टेयर से कम सामान्यतः नहीं होना था। तो जिसी समय 20 हेक्टेयर ऑनवर्ड्स अगर किसी का साइज हुआ किसी स्थल का, तो उसको टाउन के रूप में ट्रीट किया जाता था। तो माना जाता है कि गांव का आकार क्यों बड़ा नहीं होता था, तो इसकी वजह थी, जैसे गांव के विषय में परिकल्पना यह होती कि लोग प्राय उस समय तो कोई चोरी डकैती का ऐसा कोई डर तो होता नहीं था, तो लोग उस समय अपनी सुरक्षा को लेकर उतना भयभीत नहीं होते थे। हाँ, सुरक्षा का अगर था तो जंगली जानवरों से प्राय होता था, लेकिन इंसान के इंसान के द्वारा लूट लिया जाना, ये सब तरह की घटना है उस समय। तो लोग जैसे अपना घर बनाते थे और घर के बगल में खेत रखते थे, अपना जो खेत एग्रीकल्चर फील्ड है, क्योंकि वहां पर उस खेत को आबाद करना, एग्रीकल्चर फील्ड को आबाद करना उनके लिए आसान होता।
तो क्या होता है कि घर बनता फिर खेत होता, फिर घर बनता फिर अगला खेत होता, फिर घर बनता फिर अगला खेत होता। तो क्या होता कि इसी में कम से कम 40-50 मकान बन जाते और एक के बाद दूसरा खेत, तो 50 खेत आगे जिसका शेयर पड़ता उसकी दूरी बढ़ती जाती। तो एक समय आएगा कि जब पचपनवा खेत की बात होगी तब तो इतनी दूरी बढ़ जाएगी कि वो आदमी पसंद करेगा कि इतनी दूर जो मैं हल ले जाऊं या खेती के लिए इतनी दूर जाऊं या फसलों की रक्षा के लिए हमको इतनी दूर जाना पड़ेगा या उसको ऑब्जर्व करना पड़ेगा, तो बेहतर है मैं घर वहीं ले जाऊं। तो वो क्या करता है कि उस खेत के पास अपना घर उठा कर ले जाते, तो फिर छप्पनवा खेत जिनका होता फिफ्टी सिक्स्थ, वो भी अपना घर वहीं बना लेते, तो गांव विभाजित हो जाता। इसलिए गांव का आकार कभी बहुत बड़ा नहीं होता, हो पाता था उस समय। ये दिस वाज द सीक्रेट. और इसलिए बड़ा आकार होना भी नगर का लक्षण था। लिपि का प्रयोग, उस समय नगरीय सभ्यता में ही लिपि का प्रयोग संभव था। उसके आगे आता है विकसित व्यापार, developed trade, that was also a feature, क्योंकि अर्बन सिविलाइजेशन में ही एक विकसित व्यापार की परिकल्पना कर सकते हो। एंड लास्ट, सांस्कृतिक विविधता। तो आप कहोगे ये सांस्कृतिक विविधता हमें कहाँ दिखती है? तो आपको बहुत स्थलों पर दिखती है। आप देखिए, आप देखिए लोगों का जो बरियल सिस्टम था, मैंने जिसको कहोगे मृतक संस्कार की पद्धति, मीन्स कि the disposal of dead body. तो डिस्पोजल ऑफ डेड बॉडी का कोई एक विधि नहीं था। मरने के बाद लोगों को दफनाया जाता था, यह भी विधि प्रचलित थी। फिर जलाया जाता था, वो भी विधि प्रचलित थी। दफनाने में भी कई तरह की विधियां थी, जैसे बरियल में फ्रैक्शनल बरियल भी कहते थे, उसको कहते थे आंशिक समाधिकरण, और दूसरे को कहते थे कंप्लीट बरियल, मतलब कि पूर्ण समाधिकरण। तो क्या होता था कई बार कि मरने के बाद डेड बॉडी को कुछ समय तक छोड़ दिया जाता था कि चील कोई और जानवर वगैरह खाएं, जिससे उनकी आत्मा तुष्ट हो और शायद मृतक को भी शांति मिले, और तब उस डेड बॉडी के बचे हुए अंश को दफना दिया जाता था। तो that is the example of fractional burial. और कुछ ऐसा होता था कि डेड बॉडी को पूरा का पूरा डेड बॉडी को दफनाया जाता था, तो कंप्लीट बरियल होता था। तो कहीं पर मृतक का क्रीमेशन था, होता था, जलाया जाता था, कहीं दफनाया जाता था, आंशिक बरियल, पूर्ण बरियल। उसी प्रकार से आप देखोगे कि उन सब का धर्म में भी ये चीज आपको विविधता दिखेगी। कहीं पर वृक्ष पूजा है, पशु पूजा है, मोहनजोदड़ो में नदी पूजा है, जल पूजा है महास्नानागार, तो कहीं पर अग्नि पूजा है लोथल और कालीबंगा में, कहीं सर्प की पूजा है। तो चूंकि देखो एक्चुअली होता क्या है कि जो ग्रामीण जनसंख्या होती है उसकी विशेषता होती है कि उसमें विविधता ज़्यादा नहीं होती है। तो अगर कहीं जाओगे तो एक ही जगह पर, जैसे एक ही तिथि को बिहार में, ईस्टर्न यूपी आदि में मकर संक्रांति का त्यौहार मनाया जाएगा, तो दिल्ली वगैरह में, पंजाब वगैरह में उसी समय लोहड़ी मनाया जाएगा।
तो आप देखोगे पोंगल मनाया जाएगा साउथ में, तमिलनाडु में और केरल में, और यहाँ अगर देखोगे असम में तो बिहू मनाया जाएगा। तो इस तरह से एक ही, और अगर दिल्ली में आओगे तो एक घर में मकर संक्रांति मनाया जा रहा है तो दूसरे घर में लोहड़ी मनाई जा रही है। तो क्योंकि वहां पर नगरीय जनसंख्या, और नगरीय जनसंख्या they are coming from different social backgrounds, वो अलग-अलग सोशल बैकग्राउंड से आ रहे हैं, इसलिए उनमें वह एकरूपता हो ही नहीं सकती है। जो सांस्कृतिक विविधता है वो सांस्कृतिक विविधता होना ही होना तय है। तो that is important. And then अब नेक्स्ट वन आप देखते हो पेशा अथवा जीविकोपार्जन, लाइवलीहुड। उनका लाइवलीहुड क्या था? पशुपालन, पशुपालन चलता रहा। कृषि, शिल्प एवं उद्योग यानी क्राफ्ट एंड इंडस्ट्री, ट्रेड, प्रशासनिक एवं अन्य कार्य, इवन एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क या बाकी कार्य भी करते थे, विनिर्माण कार्य, कंस्ट्रक्शन वर्क्स। देखो एक क्वेश्चन पूछा आपका, पता नहीं 2012 या 13 में कहीं पूछा है कि आप यह मानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता की उपजीविका के अनेक आधार थे। डू यू बिलीव दैट कि the basis of the livelihood of Harappan people was you can say varied in nature. तो अब इसमें आपको यह दिखाना है, यही पांच छह आप दिखा दोगे आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब मैं एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि प्राय प्रीलिम्स में मैं बच्चों को एक दो क्वेश्चन में आसानी से फंसा देता हूं। मैं क्वेश्चन रखता हूं, आप खुद मन में इसकी गणना करना कि आप भी तो नहीं उलझ रहे हो। एक क्वेश्चन मैं डाल देता हूं कि हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत निम्नलिखित में किसकी संख्या सर्वाधिक थी? चॉइस ए कृषक एवं पशुपालक, चॉइस बी शिल्पी एवं कारीगर आर्टिजन्स, चॉइस सी व्यापारी, चॉइस डी शासक वर्ग के लोग। दूसरा क्वेश्चन डाल देता हूं एसर्शन और रीजनिंग में। एसर्शन में है और उसका चॉइसेस होता है ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की उचित व्याख्या करता है। ए दोनों सही है परंतु आर ए की उचित व्याख्या नहीं करता है। बी ए सही है आर गलत है। सी और डी ए गलत है आर सही है। तो एसर्शन में हम रखते हैं, व्हाट इज एसर्शन, उसमें हम रखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और रीजनिंग में रखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता से जुड़े हुए अधिकांश लोग, सॉरी एसर्शन, हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और रीजनिंग में हड़प्पा सभ्यता से जुड़े हुए अधिकांश स्थल नगर थे। अब दोनों क्वेश्चन को मैं एक साथ डाल दिया, अब आप इसको सॉल्व करिए तो उसमें से बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में फंस जाएंगे, व्यापारी और कारीगर या शिल्पी, शिल्पी व्यापारी एक में हम डाल देते हैं, चॉइस एक में डाल देते हैं कृषक एवं पशुपालक, चॉइस सी में डाल देते हैं शासक वर्ग के लोग और चॉइस डी में डाल देते हैं योद्धा वर्ग के लोग। तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोग फंस जाएंगे व्यापारी शिल्पी में यहाँ। और नीचे है ये सरसर रीजनिंग में बहुत सारे बच्चे ए में फंस जाएंगे, दोनों सही है तथा आर ए की उचित व्याख्या करता है। अब देखो यहाँ पर कहाँ लैकुना है रीजनिंग में। देखो पहली बात तो हड़प्पा में नौ दस ऐसे स्थल हैं जिनकी पहचान नगर के रूप में हुई है। तो अब सवाल है कि बहुत बड़ी जनसंख्या एक एक नगर को सपोर्ट करने के लिए सैकड़ों गांव गांव हैं, तो जाहिर है कि इसमें हम यह उम्मीद नहीं कर सकते कि इतनी बड़ी संख्या में वहां पर व्यापारी और शिल्पी होंगे। व्यापारी शिल्पी तो केवल नगर में है और बाकी तो संख्या कृषक और पशुपालक की है, तो उसका चॉइस कृषक और पशुपालक राइट आंसर होगा। उसी प्रकार से आप देखें कि अगर इसमें आंसर सी होगा, आर गलत है, अधिकांश स्थल नगर है, आज के अधिकांश स्थल नगर है। आज भी के भी स्टैंडर्ड से देखें 2011 के सेंसस के अनुसार 31% अर्बन पॉपुलेशन था, आज हम मानकर चलते 33% हुआ होगा, 50% भी नहीं है। तो उस समय क्या इतनी नगर हो सकती थी, इतनी नगरीय जनसंख्या हो सकती थी? तो इसलिए दोनों का उत्तर में थोड़ी सी सावधानी बरतेंगे तो हो जाएगा, और अगर हमारी अवधारणा स्पष्ट है तो। अब यहां समाज, समाज में देखो इतना जो डेवलप्ड सोसाइटी होगा वो विभाजित होगा ही, क्योंकि देखो समा, सामाजिक विभाजन का एक सूत्र होता है सोशल डिवीजन का, कि जब इकोनॉमी सरप्लस पैदा करती है, अगर इकोनॉमी में सरप्लस नहीं है, लोग जो प्रोडक्शन करते हैं उसका कंजम्पशन कर जाएं, तब तो समाज समतामूलक हो सकता है। लेकिन जो प्रोडक्शन लोग करते हैं उसको पूरा कंजम्पशन ना कर पाए और उसमें सरप्लस आ जाता है, तो जिस समय सरप्लस आएगा, उत्पादन सरप्लस जिस समय निकल कर आता है, तो उस उत्पादन सरप्लस पर कब्जा करने के लिए बहुत सारे लोग आपस में, कुछ लोग उस पर कब्जा करने का प्रयास करेंगे। तो जो उत्पादन अधिशेष पर कब्जा कर लेंगे वो समाज में अपने आप को प्रभावी बना लेंगे, वो शासक वर्ग में चले जाएंगे, पुरोहित वर्ग में चले जाएंगे, तो समाज में वो कृत्रिम रूप से विभाजन आ जाएगा। तो जाहिर हो कि अगर कोई समाज इकोनॉमिकली ज्यादा डेवलप्ड है तो सोशली उसको विभाजित होना तय है। तो हड़प्पाई समाज भी विभाजित है, शासक वर्ग अथवा कुलीन वर्ग के लोग हैं, व्यापारी वर्ग के लोग हैं, शिल्पी एवं कारीगर हैं, योद्धा वर्ग के लोग हैं, कृषक हैं, श्रमिक एवं दास हैं, जो कुली लाइन के रूप में आपको हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में मिलता है। तो ये विभाजित समाज के ही लक्षण है। अब पुरुष और महिला संबंध के ऊपर बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी है और इसका कारण है लिपि नहीं पढ़ा जाना। अभी हाल में राखी गढ़ी में जो खुदाई हुई है वो राखी गढ़ी का खुदाई काफी महत्वपूर्ण है। 2017 में भी उस पर शोध हुआ है, कुछ 2018 में भी प्रकाश में आए हैं और इधर 2019 में भी एक नई कंट्रोवर्सी शुरू हुई जब पूना के आर्कियोलॉजिस्ट ने फिर उस पर विशेष रूप से देखा।
लेकिन वहां पर कुछ लाशें ऐसी मिली जो महिलाओं की है और उनका जो कब्र है वो कब्र के चारों तरफ से जिस तरह से घेरी हुई चीजें हैं और उस कब्र में जो आवश्यकता की वस्तुएं दफनाई गई है और उस कब्र को जितना हाईलाइट किया गया है एक महिला के कब्र को, इससे पता चलता है कि वह उस काल की प्रभावशाली महिला रही होगी। तो एक मत है कि वो मैट्रियार्कल सोसाइटी था बहुत पहले, ये मत बाद में स्वीकृत नहीं रहा। हुआ कि भाई सोसाइटी पैट्रियार्कल ही थी। अब जो राखी गढ़ी की जो महिला का डेड बॉडी का बरियल में जो प्राप्त हुआ है वो कम से कम समाज में प्रभावशाली महिलाओं की तरफ संकेत करती है। लेकिन जब तक लिपि नहीं पढ़ी जाती है तब तक कंक्लूसिवली इस पर कुछ भी कहना थोड़ी सी अतिवादिता होगी। संस्कृति, अब संस्कृति में देखिए विविधता, ये नेचुरली है, वो तो भारत का लक्षण है और वन थर्ड भारत का प्रतिनिधित्व harappa sabhyata कर रही है, तो जाहिर है कि harappa sabhyata का भी लक्षण होगा क्योंकि वह वन थर्ड इंडिया का रिप्रेजेंटेशन कर रही है। तो इस क्रम में आप देखिए धर्म एवं दर्शन में पाशुपति शिव, वृक्ष पूजा, पशु पूजा, मातृदेवी की पूजा, अग्नि पूजा, जल पूजा, भक्ति भाव, उत्पादक शक्ति की पूजा, पुनर्जन्मवाद और जीववाद। देखो बच्चों, नॉर्मली क्या होता है कि जब harappa sabhyata में धर्म के विषय में पढ़ना पड़ता है तो एक्चुअली देखो पढ़ने, मैंने यहाँ पर जैसे harappa sabhyata के थीम को लिया, तो जब हम उद्भव की बात कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि पीछे से हमें पूरी उसकी तस्वीर क्लियर हो और समकालीन सभ्यताओं के साथ भी उसके संबंध क्लियर हो। क्योंकि मैंने आपको बताया कि नॉर्मली ये क्लास हम चार क्लासेस का की मेरी खुराक है, लेकिन मैं एक ही क्लास में आपको आउटलाइन दे रहा हूं, तो मुझे थोड़ा प्रिसाइज होना पड़ रहा है, तो मैं कई चीज़ें चाहकर भी आपको डिटेलिंग नहीं कर रहा हूं। लेकिन हाँ, फिर भी मैं मानकर चलता हूं कि इस आउटलाइन से भी आपका बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा, ये मेरा विश्वास है, बाकी तो आप लोग समझेंगे। तो इस सिलसिले में मैं आपको ये बताना चाहता कि जैसे धर्म है तो मैं एक नॉर्मल एक डिस्क्रिपेंसी देखता हूं पढ़ाई के क्रम में कि धर्म में बच्चों का ध्यान मातृ देवी, पाशुपत शिव या बाकी चीज़ों के facts को या तथ्यों को बटोरने पर होता है। अच्छा वहाँ से स्वास्तिक का भी चिन्ह मिला, अच्छा वहाँ से अग्नि का भी साक्ष्य मिल गया, वहाँ से जल पूजा का भी साक्ष्य मिल गया। मैं उससे संतुष्ट नहीं होता, मैं उससे संतुष्ट नहीं होता क्योंकि मुझे लगता है कि हमें ट्रेंड को पकड़ना चाहिए। जैसे आप अग्नि पूजा, जल पूजा, मातृ देवी की पूजा, प्रजनन शक्ति की पूजा, सर्प पूजा, स्वास्तिक की पूजा, वृक्ष पूजा, पशु पूजा, जितनी चीजों को आप देखते हो उसके लिए एक ही शब्द काफी है, कि हड़प्पाई धार्मिक पंथों में विविधता देखने को मिलती है, मतलब वहां पर बहुदेववाद का प्रचलन है। तो पहली विशेषता यहां हो गई बहुदेववाद। दूसरी बात यह है कि वहां पर उत्पादक शक्ति की पूजा है। अब जाहिर है कि आपके जीवन में उत्पादक शक्ति की पूजा तो होनी ही है, क्योंकि हड़प्पाई लोगों ने उत्पादन पर विशेष बल दिया नगरीय सभ्यता के अनुकूल, तो वहां पर उत्पादक शक्ति की पूजा पर विशेष बल दिया जा रहा है। अब एक हड़प्पा के एक सिल में एक महिला के पेट से एक पौधे को निकलते दिखाया गया है, उसको पृथ्वी देवी के रूप में पहचान हुई है। पुरुष और महिलाओं के अंगों की पूजा, you can say the organs of the male and female deities, तो ये चीजें दर्शाती है कि ये भी कहीं ना कहीं उत्पादन शक्ति से जुड़ी है। सर्प की पूजा को भी उत्पादन शक्ति से जोड़ा जाता है। हम तो इतना बताना चाहते कि फेयर सर्विस महोदय ने तो धर्म को एक बहुत बड़ा कारक माना है harappa sabhyata के नगरीकरण में। उन्होंने कहा है कि उत्पादन में भी इसका योगदान रहा है। कैसे? तो बताते हैं कि पुरुष और महिलाओं के जो अंगों की पूजा है वो उत्पादन शक्ति की तरफ इशारा करती है। यज्ञ, आपको कालीबंगा और लोथल से जो यज्ञ का साक्ष्य मिलता है, तो यज्ञ में जो पशुओं की आहुति, उसकी जो जली हुई हड्डियां दिखती है, वो भी कहीं ना कहीं यज्ञ में उत्पादन की तरफ आकर्षण है। अब उत्पादन की तरफ आकर्षण क्यों? तो किसी मंदिर में आप जाते हैं, आप एक रुपये का एक सिक्का वहां पर फेंक देते हो, तो मन में भाव क्या है कि हे ईश्वर, मैं तो आपको वन रुपये दे रहा हूं, लेकिन आप हमें इसके बदले एक करोड़ दे देना। तो आप अगर एक पशु चढ़ाते हो तो वहां पर कामना होती है कि हमें सैकड़ों पशु मिले। अगर आप एक दाना अनाज की आहुति देते हो तो आपकी कामना होती है कि हमें पूरे गोदाम को गोदाम भरे हुए अनाज मिले। तो ये यज्ञ का बेसिक होता है। उसी प्रकार से उन्होंने सर्प को भी सेक्स सिंबल से जोड़ा है। सेक्स सिंबल जैसे वो सेक्स को कहीं ना कहीं सिंबलाइज इंडियन ट्रेडिशन में सर्प करता है, तो सेक्स सिंबल है तो उसका भी कहीं ना कहीं संबंध प्रोडक्शन से है, तो उसको भी प्रोडक्शन से जोड़कर देखा जाता है। अब यहाँ पर, अ, मैं आपको एक दूसरी तरफ ले चलूंगा, जैसे उसमें पुनर्जन्मवाद तो है ही, या लाइफ आफ्टर डेथ की परिकल्पना, क्योंकि मृतक व्यक्ति के साथ आवश्यकता की कुछ सामग्रियां दफनाई गई है। And last but not the least, उसमें कहीं ना कहीं एक जीववाद का भी कॉन्सेप्ट है। जीववाद को अंग्रेजी में बोलते हैं एनिमिज्म, एंड एनिमिज्म मीन्स कि आप किसी चीज का की पूजा, वर्शिप इसलिए नहीं करते हो कि वो आपको कुछ वरदान देंगे, बल्कि इसलिए करते हो कि कम से कम अभिशाप ना दे, कम से कम अनिष्ट ना करे। आ, तो इसलिए अगर आप उपासना करते हो तो दैट इज जीववाद। तो वहां पर कुछ बच्चों के गले से जो तावीज मिली है वो जीववाद की तरफ संकेत करता है। और फिर मूर्ति पूजा का संबंध भक्तिवाद से जोड़ा जाता है। तो ऐसी भी परिकल्पना है कि harappa sabhyata में जो धर्म है उसका झुकाव कहीं ना कहीं भक्तिवाद की तरफ होगा।
अब देखिए, अब ये देवता में देखो, ये सील है, ये पशुपति शिवा है, यही सील है, उनकी मोहर है जो उनके कला के महत्वपूर्ण लक्षण माने जाते हैं। इन मोहरों को आप नजर डालिए। देखिए, figure of a mother goddess, ये प्रस्तर के बने हुए हैं। मैं चाहता हूं कि थोड़ी सी नजर डालें, मैं साइड हो जाता हूं, मैं विजिबल नहीं रहूंगा, लेकिन ये चीज आपको दिख जाएगी। अब कलात्मक उत्कर्ष, पहले माना जाता था कि कला के मामले में हड़प्पाई लोग मेसोपोटामिया और समकालीन मिस्र की सभ्यता से पीछे हैं, परंतु अब नए शोध में यह स्थापित किया गया है कि हड़प्पाई लोगों ने बहुत बड़ी मात्रा में कलात्मक उत्पादन दी है। मतलब they have produced a large number of, you can say the artifacts and a large number of the you can say examples and evidences of arts. तो अब ऐसा माना जाता है कि उन्होंने बड़ी संख्या में आर्ट प्रोडक्ट्स को पैदा किया था। अब मुहर है, मैं आगे दिखाऊंगा। मुहर स्टीटाइट के प्राय बनता था, हालांकि दूसरी चीजों के भी है। वो पत्थर के बनते थे, सामान्यतः आयताकार या वर्गाकार होते थे। उन पर पशु की आकृति, कुछ पर केवल पशु की आकृति के साथ लिपि भी है और कुछ में सिर्फ लिपि है, पशु की आकृति नहीं। दूसरा है मनका। मनका वो गले में आभूषण की तरह पहनते थे, ये भी स्टीटाइट का बनता था। लोथल और चान्हूदड़ो से मनका बनाने वाली फैक्ट्री मिली। स्टीटाइट पत्थर को वो पहले काटते थे आयताकार, फिर उसका छोटा-छोटा रॉड बनाते थे, उस रॉड को गोलाकार काटते थे, उसमें बर्मी से छेद करके they were just placing, they are just piercing it, after that they were pushing the thread and then they can wear just like a necklace. तो वो नेकलेस की तरह उसको गले में पहनते थे। तो ये क्या था? तो ये मनका था, आभूषण। और धातु कला, धातु में तुम देखते हो तांबे और कांसे की पशु और मानव मूर्तियां उन्होंने बनाई, और उसमें मानव मूर्ति में जो चान्हूदड़ो की डांसर की मूर्ति है उसको बड़ी बेहतरीन मूर्ति मानी जाती है। और बताया जाता है कि वो मूर्ति निर्माण में, धातु की मूर्ति निर्माण में एक विशेष पद्धति का प्रयोग करते थे, उसे कहते थे द्रवी मोम विधि। द्रवी मोम विधि का मतलब हुआ कि उसके लिए एक टर्म आता था कि लॉस्ट वैक्स टेक्निक, मतलब पहले उसको गला दिया जाता था, एक सांचे में डाल दिया जाता था, जब ठंडा होता था तो फिर वो आकृति पकड़ती थी। प्रस्तर कला, पत्थर की मूर्तियां। हालांकि अफसोस यह है कि harappa sabhyata से आपको जो प्रस्तर की मूर्तियां मिली हैं वह पूर्ण अवस्था में नहीं मिली है, खंडित अवस्था में मिली है। लेकिन फिर भी बच्चों ये प्रस्तर की मूर्तियां का विशेष महत्व है, क्योंकि इसमें विशेषकर मोहनजोदड़ो से दाढ़ी वाले साधु की मूर्ति या हड़प्पा से दो ऐसी मूर्तियां जिसमें शरीर की संरचना का ज्ञान मिलता है, उसको बेहतरीन मूर्तियां मानी जाती है। और last but not the least मृण मूर्तियां। मृण मूर्तियां को इंग्लिश में कहते हैं टेराकोटा फिगर्स। उसमें जैसे मिट्टी की मूर्तियां आप लोगों ने तो नहीं देखी होगी, बचपन में हम लोगों ने देखा था कि वो एक, एक खास पॉटर्स होते थे अपने यहाँ, वो मिट्टी, हाँ आज भी लक्ष्मी गणेश की मूर्ति दीपावली के अवसर पर आप देख सकते हो। They are the examples of मृण मूर्तियाँ। या कुछ रईस लोग आज भी मिट्टी की मूर्तियाँ अपने घर में सजाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसको मिट्टी को पकाकर उस, उसकी मूर्तियाँ बनाई जाती थी। तो इसके बारे में दो मत है, या तो यह पूज्य प्रतिमाएं थी, वोटिव कल्ट यानी पूजा से जुड़ी हुई मूर्तियां थी, या फिर बच्चों के खिलौने के रूप में उनका प्रयोग होता, हो रहा होगा। तो इस प्रकार की परिकल्पना है। अब देखो यही सील मुहर है, यहां पर देखिए लिपि है ये, दैट इज स्क्रिप्ट, यही आज तक नहीं पढ़ी जा सकी, बुस्ट्रोफेंडम लिपि कहलाती थी ये, इसको डिसाइफर नहीं किया गया। ये देखिए बुल, इसकी उपासना होती थी। ये शील, ये बताया जाता है शीतला माता है, सात देवियां को एक साथ खड़ी दिखाई गई। अफसोस आप लोगों को ये थोड़ा सा चमकदार हो गया है, आप लोगों के लिए विजिबल वैसे नहीं होगा, I am sorry for that. और उसी प्रकार से ये एक श्रृंगी पशु है, दैट इज कॉल्ड यूनिकॉर्न। कुछ लोगों का मानना है जैसे अशोक का राष्ट्र, राजकीय सिंबल ये सारनाथ के सिंह थे, उसी प्रकार से कहीं ऐसा ना हो कि राजकीय सिंबल हड़प्पाई लोगों का यूनिकॉर्न हो, क्योंकि यह एक काल्पनिक पशु है और बहुत सारे मुहरों पर आपको इस तरह के काल्पनिक पशु दिखते हैं, तो इसलिए इसके विषय में कहा जाता है। ये भी देखिए काल्पनिक पशु के रूप में यूनिकॉर्न है और ये लिपि है, चित्राफर लिपि बोलते थे, पिक्टोग्राफिक। ये मनका है, बीड्स जो अभी मैंने बताया कि वो स्टीटाइट वगैरह के बनते थे और गले में धागे के माध्यम से पहना जाता था। ये चान्हूदड़ो की नर्तकी की मूर्ति है जिसकी चर्चा हमने की है। ये सब कुछ और, यही मोहनजोदड़ो का वो दाढ़ी वाले साधु की मूर्ति है। देखिए भग्न अवस्थाएं मिली है, चादर ओढ़े हुए, ये लगता है पता नहीं, कुछ बताते हैं अटैक के कारण ऐसा हुआ, whatever may be, history is not clear. ये सभी मन के हैं। अब सभ्यता का अंत अथवा नगरों का अवसान, हड़प्पाई आर्य संबंध एवं आक्रमण का मुद्दा, पतन के संबंध में विभिन्न सिद्धांत। देखिए harappa sabhyata के अगर पतन की हम विस्तार से चर्चा करते हैं तो अपने आप में एक बड़ा सा टॉपिक है, तो हमें विस्तार को सांगोपांग तो यहां पर चर्चा करने का समय और अवकाश ही नहीं है, हमें तो केवल आपको झलक बताना है। देखिए पहली बात तो यह है कि पहले जब harappa sabhyata के पतन की बात होती थी तो harappa sabhyata के पतन का अर्थ यह लगाया जाता था कि सभ्यता का अंत हो गया। पतन का मतलब लगाया गया कि harappa sabhyata के पतन का मतलब है सभ्यता की समाप्ति हो गई। परंतु अब यह धारणा बदल गई है। अब harappa sabhyata के पतन का अर्थ लगाया जाता है नगरीय चरण का पतन, और लोग नगरों को खाली करके ग्रामीण क्षेत्र में चले गए।
सबसे आरंभ में जब इसके पतन की व्याख्या की बात हुई थी तो ब्रिटिश विद्वान मॉर्टिमर व्हीलर थे, जो 1944 तक उन्होंने वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक मिलिट्री ऑफिसर के रूप में साउथ ईस्ट एशिया में लड़ रहे थे और 1944 में उन्हें अचानक वहाँ से तबादला करके भारत के आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेड बना दिया गया। क्योंकि बैटल फील्ड से आए थे तो उनके दिमाग में एक बैटल ऑलरेडी चल रहा था, तो उन्होंने इसी क्रम में harappa sabhyata के पतन में आर्य आक्रमण की पूरी थियरी दे डाली। उन्होंने कहा कि उनका पतन तो क्रमिक और दीर्घीकृत रहा होगा, their decline was long and drawn out, long drawn out, but their end was catastrophic. परंतु उनका जो अंत हुआ, उनकी समाप्ति, वो उनका पतन वो विध्वंसात्मक था। फिर उन्होंने 26 नरकंकाल ऐसे मोहनजोदड़ो में बताए जिस पर पैने अस्त्रों के घाव थे। फिर उन्होंने ऋग्वेद का दृष्टांत दिया कि वहां पे हरियुपिया लिखा हुआ है और पुरंदर, पुरंदर इंद्र को कहा गया है जो किलों को तोड़ने वाले हैं। इसका मतलब है आर्यों की सेना ने इसे नष्ट किया। लेकिन जब बाद में उनकी थियरी का परीक्षण हुआ तो पता चला कि उनकी थियरी का आधार ही गलत है। एक तो ऋग्वेद जैसे साहित्यिक साक्ष्य पर हम उतना निर्भर नहीं रह सकते और 26 नरकंकाल यह सिद्ध करने के लिए नाकाफी है, विशेषकर तब जब उनके घावों को यह भी प्रूव करना कठिन है कि ये घाव आर्यों की तलवार से लगे हैं या किसी अन्य की तलवार से। तो जाहिर है, और फिर यह माना गया, जैसे आप देखते हैं सूरजभान और कुछ रोमिला थापर वगैरह ने भी इस बात को संकेत किया कि कहीं ना कहीं आर्य आक्रमण की थियरी से उनका साम्राज्यवादी हित भी पूरा हो रहा था। वो सिद्ध करने का यह प्रयास कर रहे थे कि देखो भाई, हम कोई पहले लोग नहीं है जिसने हिंदू भारत को जीता है, बल्कि भारत पर तो आरंभ से ही आक्रमण होता रहा है। आर्यों ने इन पर पहला आक्रमण किया है और हम भी इसी श्रृंखला में एक हैं। तो बच्चों अब देखिए, ये अपने आप में एक बड़ा ही विवादास्पद <laughs> चीजें हैं, क्योंकि जाहिर है कि अब सिद्धांत है लोगों का एक क्षेत्र से वैदिक आर्यंस में आप देखते हो कि एक, एक बहुत बड़ा विवाद है। विवाद यह है जिस विवाद पर से इधर हाल में कुछ पर्दा हटा है, और पर्दा हटाने का काम कारण यह हुआ है कि जीनोम टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में जो बहुत प्रगति हुई है, डीएनए फुटप्रिंटिंग, तो उससे बहुत सारा फायदा मिला है। क्योंकि एक मत यह है, ब्रिटिश ने यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि आर्यों ने आक्रमण करके harappa sabhyata को नष्ट किया। कुछ अति राष्ट्रवादी है वो सिद्ध करने का प्रयास करते कि harappa sabhyata को स्थापित भी आर्यों ने ही किया है, क्योंकि वो पहले ही आए थे हड़प्पाई लोगों से। और एक मत ये कहते हैं कि भाई हड़प्पाई लोग बाहर से या मध्य एशिया से नहीं आए, जैसा कि कुछ विद्वान ऐसा सिद्ध करते हैं, लेकिन सॉरी बल्कि आर्य भारत यानी यहाँ का ही देशी लोग थे।
तो चूंकि उनके पूरे हिंदू सिविलाइजेशन के केंद्र में आर्य या वैदिक चीजें दिख रही है, तो वो इस बात को सहन करने के लिए तैयार ही नहीं कि आर्य कहीं बाहर से आए। तो एक ये चिंता ये है। लेकिन मॉर्टिमर व्हीलर का जहां तक सवाल है, आर्य आक्रमण का ये धारणा तो बिल्कुल खंडित हो गई, उसमें कोई बड़ी चीज नहीं है, आज उसको कोई विश्वास प्रूव करने वाली बात भी नहीं है। अगर आक्रमण का सिद्धांत एक मिनट के लोग मानते हैं तो मानते हैं कि आसपास के ट्राइबल लोगों ने, जो शिकारी खाद्य संग्राहक थे या कुछ छोटे मोटे किसान थे, उन लोगों ने नगरों के पतन से फायदा उठा के कुछ लूटपाट कर लिया होगा। लेकिन वैदिक आर्य आकर चूंकि दोनों के टाइम पीरियड में ही अंतर है, harappan civilization का डिक्लाइन लगभग 1900 ईसा पूर्व में मान लिया जाता है, लेकिन भारत में वैदिक आर्यों के आगमन की तिथि 1500 ईसा पूर्व है। तो इसलिए ये धारणा आज की तारीख में बहुत स्वीकृत नहीं है। अब बच्चों हम यहां पर यह कहना चाहेंगे, जब ये धारणा स्वीकृत नहीं है तो अब दूसरा कौन सा विचार है, तो उस पर हम आएंगे। लेकिन इससे पहले मैं एक और आपको विवाद बता दूं कि ये विवाद भी लगभग अब कुछ ठंडा पड़ेगा, क्योंकि अब डीएनए फुटप्रिंटिंग ने ये लगभग सिद्ध कर दिया है। इक्कीस इकतीस मार्च 1918 को एक नई फाइंडिंग सेंट्रल एशिया से आई है जो डीएनए फुटप्रिंटिंग के आधार पर यह सिद्ध करने का प्रयास करती है कि कजाक स्टेपीज, जो कजाक का जो स्टेपीज जिसको कजाकिस्तान कहते हैं, उसके स्टेपीज रीजन से माइग्रेशन आर्यों का हुआ और वो तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान वगैरह को पार करते हुए इक्कीस सौ ईसा पूर्व में, और फिर वो लगभग दो हज़ार ईसा पूर्व के बाद धीरे धीरे इधर आना प्रारंभ किया और भारत की तरफ आगमन हुआ। ये इस तरह की चीजें, तो ये लगभग कंक्लूसिवली, अब हालांकि विवाद यहाँ भी बना हुआ है, क्योंकि देखो अब पहले क्या था कि पहले भी डीएनए फुटप्रिंटिंग चलती थी, ऐसा नहीं है कुछ समय से ही, आ, लेकिन उसमें क्या है कि दो पैमाना बनाया जाता था, एक तो बनाया जाता था एमटी डीएनए का और दूसरा वाई क्रोमोजोम का। तो एक मेल टू मेल होता था, दूसरा फीमेल का पता चलता था, एक मैटरनल लीनिएज का ज्ञान देता था और दूसरा पैटर्नल लीनिएज का। तो जैसे वाई क्रोमोजोम था और एमटी डीएनए था, तो ये दोनों। अब क्या हुआ कि लगभग एक दशक पूर्व एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू इसमें हुआ और वो था ए डीएनए, उसको एंशिएंट डीएनए कहते हैं। तो उस एंशिएंट ए डीएनए के आधार पर ही राखी गढ़ी में इधर शोध हुआ है और इसी ए डीएनए के आधार पर ही एक, वो 31 मार्च 1918 वाला वो रिवील हुआ है कि वे कजाक स्टेपीज से उनका माइग्रेशन हुआ। लेकिन आप कहेंगे भाई राखी गढ़ी वाले में तो अभी भी विवाद बना हुआ है, तो अभी विवाद बने होने का कारण राखी गढ़ी वाले में ये है कि हमारे यहाँ जो अभी जो नए, अब सपोज करो कि जो ब्रिटिश ऑफिसर्स या आप यही समझ लीजिए कि उत्तर पश्चिम में अगर मुगल ऑफिसर्स आए तो उनके डीएनए के आधार पर खोजा जाए तो बड़ी आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि ए डीएनए वहां उपलब्ध है। लेकिन जब प्राचीन नरकंकालों को हम ढूंढते हैं तो उसमें ए डीएनए पता करना है उन नरकंकाल से मुश्किल हो जाता है। इसलिए कंट्रोवर्सी आज राखी गढ़ी को लेकर आज भी बनी हुई है। खैर एनीवे, मैं पॉइंट इज कि फिर भी बहुत हद तक इसने उस पर से रहस्य का पर्दा हटाया है और हटाने का प्रयास किया है। तो पूरी की पूरी बहस चली गई पर्यावरण कारक की तरफ। फिर बाढ़ का सिद्धांत आया, भूकंप की अवधारणा आई और सबसे बड़ी अवधारणा सूखा और पर्यावरणीय असंतुलन की आ गई, जो फेयर सर्विस महोदय कहते हैं। तो वो धारणा बहुत जमकर चली है और ऐसा माना जाना गया कि भाई लोगों ने इतना ज्यादा प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग कर लिया कि पर्यावरण का बिगड़ना लाजमी था। लेकिन एक कहावत आपने सुनी होगी, सावन के अंधे को हरे ही हरे दिखाई देता है। इंडिया में उन्नीस सौ सत्तर से पूर्व या 1970 के दशक से पूर्व तो पर्यावरण का कॉन्शसनेस कहीं नहीं था। एक बहुत पहले साइलेंट स्प्रिंग एक यूरोप में एक स्कॉलर ने लिखा था, तो एक महिला स्कॉलर थी, तो उस, उन्होंने लिखा, तो वहां पर थोड़ा सा कॉन्शसनेस हल्का फुल्का था। लेकिन जब 72 में जब स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, तो कॉन्शसनेस बढ़ा। लेकिन उसमें भी मिसेज गांधी ने बड़ा प्राउड, प्राउडली और बोस्टफुली कह के आई कि poverty is the worst polluters, गरीबी ही प्रदूषक है और हम प्रदूषण, गरीबी को हटाने के लिए प्रदूषण को कम करने की बात नहीं सोचेंगे। फिर हमारे यहाँ टेहरी गढ़वाल में चिपको मूवमेंट शुरू हो गया, तो फिर हमारा भी नजरिया बदला। तो पूरी दुनिया अब पर्यावरण संकट से त्रस्त है, तो अतीत में जाकर पर्यावरण पर बल पड़ना बहुत ही स्वाभाविक है। तो इसलिए पर्यावरण वाले, लेकिन इसलिए कुछ विद्वान पर्यावरण वाले फैक्टर पर बहुत बल देते हैं। और इरफान हबीब कहते हैं कि यार उस समय छह ह्यूमन बींग्स, उस समय घनत्व, जनसंख्या का घनत्व क्या था, डेंसिटी क्या थी जो हम पर्यावरण को इतने ज़्यादा बल दें। तो विवाद तो वहाँ भी बना हुआ है, ऐसा नहीं है कि, लेकिन पर्यावरण को आज सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर माना जाता है। कुछ डिजीज की बात, फलेरिया मलेरिया जैसे डिजीज वाले भी बात करने वाले बहुत सारे लोग थे, लेकिन मुझे लगता है कोविड नाइन्टीन के बाद अब कोई नया शोध न शुरू हो जाए, उस समय भी शायद कोई एपिडेमिक ऐसा न फैल गया हो कि अब फारस की खाड़ी के व्यापारी और भारतीय व्यापारियों के बीच संपर्क सूत्र टूट गया हो। आज की तरह तो हम ही नहीं कर सकते कि मास्क लगाकर लोग निकलते होंगे, लेकिन आप जानते हो कि हमेशा इतिहास का विश्लेषण वर्तमान से प्रभावित होता है, तो हो सकता है इस तरह की मान्यता कुछ निकल के आने लगे। कुल मिला के कंक्लूसिवली आज बच्चों को यही स्टैंड लेने में फायदा है कि देखिए, harappa sabhyata इतने बड़े क्षेत्र में फैली हुई सभ्यता थी कि जिसके पतन के लिए किसी एक कारक को उत्तरदायी नहीं माना जा सकता, बल्कि अलग-अलग स्थल के पतन के लिए अलग-अलग कारक उत्तरदायी रहे होंगे।
तो ये आपको कंक्लूसिवली लेना है। अब बच्चों, जो मेरी जिज्ञासा का विषय है और जो मैं आप लोगों से अपेक्षा करता हूं कि अधिकतर हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन में पीछे से पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल और ताम्र पाषाण काल के प्रति बच्चों का कॉन्शियसनेस नहीं रहता। That is the one factor. Second one factor है कि हड़प्पा सभ्यता और वैदिक सभ्यता के बीच क्या घटित हुआ उस विषय में कॉन्शियसनेस नहीं रहता। तो मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि मेरा यह मानना है कि अब हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ तो फिर भारतीय महाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप में क्या परिदृश्य रहा, इसके पतन के बाद भारतीय उपमहाद्वीप में क्या परिदृश्य रहा, इसकी थोड़ी सी समझ अगर हो जाए तो आप इसको कहते हो परवर्ती हड़प्पा संस्कृति, परवर्ती हड़प्पा संस्कृति, परवर्ती हड़प्पा संस्कृति और अन्य ताम्रपाषाण कालीन संस्कृतियां, अन्य ताम्रपाषाण कालीन संस्कृतियां, संस्कृतियां। अब मैं यहां पर चाहूंगा, क्योंकि देखो मुझे तो यहां रुकना पड़ेगा, नहीं तो मैं आयरन एज तक और आगे तक भी पुरातत्व से मैं आपको यहां पर समझा देता। ये जो परवर्ती हड़प्पा संस्कृति, इसका टाइम पीरियड आप देख लो 1900 ईसा पूर्व से 1300 ईसा पूर्व, और जो अन्य ताम्रपाषाण कालीन संस्कृतियां हैं इसका भी पीरियड 1900 ईसा पूर्व से 1100 ईसा पूर्व, 1100 ईसा पूर्व। ये भारतीय उपमहाद्वीप का परिदृश्य होगा। क्योंकि हड़प्पा सभ्यता के पतन का मतलब है सिर्फ नगरीय चरण का पतन, उसके शिल्पी ग्रामीण क्षेत्रों में फैल गए, दूरवर्ती क्षेत्रों में फैल गए, उससे तांबे के ज्ञान का प्रसार हुआ। This is also possible according to one view. और दूसरी चीज जिसको अब देखो, एक तरह से कांस्युगीन हड़प्पा सभ्यता कांस्युगीन सभ्यता थी। कांस्युगीन का मतलब है कि लोगों ने तांबा के साथ टीन मिलाकर कांसा को डेवलप कर लिया था। हालांकि हड़प्पाई लोगों का कांसा उतना बेहतरीन नहीं था जैसा समकालीन मेसोपोटामिया का था। कारण क्या है कि वहां पर टीन की उपलब्धता ज्यादा थी और हम टीन मुख्यतः, हालांकि थोड़ा बहुत प्रोडक्शन, होम प्रोडक्शन था, लेकिन मुख्यतः हम टीन का आयात करते थे मेसोपोटामिया से। तो वो व्यापार जब बाधित हुई तो टीन का आयात जब सीमित हुआ तो हमारे यहाँ फिर कांसा से लोग तांबे पर चले आए। लेकिन ध्यान रहे, अब यहां पर भी बच्चे प्रीलिम्स में क्वेश्चन में फंस सकते हैं कि हड़प्पाई लोगों ने तांबा के उपकरणों का ज्यादा प्रयोग किया कांसा के उपकरणों का। तो तांबा के उपकरणों का यकीनन ज्यादा किया, लेकिन कांसा का प्रयोग किया वो अपने आप में कांसे का प्रयोग जो ज्यादा मजबूत होती है वो इंपॉर्टेंट चीज है।
तो फिर जब harappa sabhyata का पतन हुआ तो नगरीय चरण का पतन हुआ, दूरवर्ती व्यापार का पतन हुआ, तो फिर हम कांसे से तांबा पर चले आए। तो इसका हमने ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति कही, चूंकि तांबा और पत्थर, और इसे हमने परवर्ती हड़प्पा संस्कृति कही, ये भी ताम्रपाषाण कालिक ही है। तो दोनों के नाम में अंतर क्या है? तो अंतर इसलिए है कि जो हड़प्पाई स्थल थे उन्हीं के आसपास ये संस्कृति पनपी जिसने harappa sabhyata की कुछ विरासत को अपने आप में समाहित कर लिया। That's why it was called परवर्ती हड़प्पा संस्कृति। और जो अन्य ताम्रपाषाणकालीन संस्कृतियां हैं जिसमें आप देखोगे मालवा संस्कृति है, कैथा संस्कृति है, जोरवे संस्कृति है, तो ये सब ताम्रपाषाण संस्कृति थी, लेकिन harappa sabhyata की विरासत को नहीं ढो रही थी, इसीलिए इसे हम अन्य ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति मानते हैं। तो हम यह कहना चाहेंगे कि harappa sabhyata के पतन के बाद ऐसा नहीं है कि दुनिया समाप्त हो गई, नगरीय चरण फिर समाप्त हो गया, ग्रामीण चरण में चले आए, फिर भारतीय उपमहाद्वीप में 1500 वर्षों के बाद नगरीय चरण का फिर एक बार आगमन होगा। लेकिन अभी हम इस सभ्यता को याद करेंगे कि उतनी विकसित सभ्यता आई और गई, लिपि नहीं पढ़ी गई, गुत्थियां बनी हुई है, आज तक विद्वान इसमें लगे हुए हैं। हो सकता है लिपि प्रकाश में आ जाए तो कुछ ऐसी बातों पर प्रकाश पड़े जो हम अभी नहीं जान पा रहे हैं। तो बच्चों, हमें बहुत कम समय में इसको लेना था, बावजूद इसके मेरा यह लेक्चर बड़ा हो गया। और मैं अब यही, मैं कोई भी टॉपिक को लूंगा तो एक मैं पूरा आउटलाइन देना चाहता हूं। आप harappa sabhyata को देखते हैं तो समग्र रूप में देखिए, समग्र रूप में समझने का प्रयास कीजिए। और मैं आगे एक नया सीरीज ऑफ लेक्चर लेके आऊंगा और वो लेक्चर का टाइटल होगा अतीत वर्तमान के बीच संवाद, communication between present and the past. उसमें मेरी कोशिश यही होगी कि आज की जितनी भी समस्या है उन समस्याओं को आप इतिहास से जोड़कर समग्रता से उसे समझ सके, ताकि इसका फायदा आपके जीएस को अन्य पार्ट में मिले। आप याद रखिए, हम हमेशा प्रयास करते रहेंगे कि आप पुस्तकीय ज्ञान से ऊपर उठकर you have to work as a thinking creature. पुस्तक से हम आरंभ जरूर करें लेकिन वहाँ समाप्त न करें, वहाँ से आकर कुछ सोचें, कुछ क्वेश्चंस पर काम करें और यूपीएससी में और सिविल स्टेट सर्विसेज में जो क्वेश्चन के नए स्टैंडर्ड है उन्हें पकड़ने का प्रयास करें। ये हम लेक्चर बेसिकली हमने तैयार किया अपने जो हमारा ऐप है, लेकिन हम यूट्यूब पर भी इसको दे रहे हैं और यूट्यूब पर हम उन नए सीरीज के साथ जल्द ही आपके सामने उपस्थित होंगे। तो फिर हम आपसे मिलते हैं। Thank you very much. फिर एक बार समझाते हैं कि आपको एक बार वीडियो को देखने में हो सकता है बहुत लंबे समय बैठने में परेशानी हो, तो आप उसको पार्ट पार्ट में तोड़ कर देखें और आवश्यक बातों को जरूर नोट डाउन करें। Thank you very much.